हेलो दोस्तों, नमस्कार। Santoshi ias में आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। आज आपके जितने भी चैप्टर होंगे थोड़े से कंसेप्चुअल हैं, आपको थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान लगाना पड़ेगा क्योंकि जो भी क्वेश्चन आज लिए गए हैं वो सब बहुत ही स्टैंडर्ड लेवल के होंगे और आपके आईएएस में ज़्यादातर पूछे गए हैं और बीपीएससी में, पीसीएस में भी यहाँ से क्वेश्चन आए हुए हैं। पहले हम आपको pdf दिखा देते हैं कौन-कौन से क्वेश्चन कैसे आपको इस डायग्राम में मिलेगा, ठीक है। तो आर्द्रता, वायुदाब से जो चैप्टर है आपका, जो घटना चक्र है Geography का, वहीं से ये सब लिया गया है world geography का, ठीक है। तो ये वायुदाब के बारे में आज हम आपको डिटेल में बताएंगे कि ये सब जो पेटियां होती हैं, बेल्ट होते हैं वायुदाब का, Pressure belt होते हैं, ये किस प्रकार से फॉर्म होते हैं, ठीक। आज आपको पूरे डिटेल में पता चलेगा, ठीक है। यहाँ पर इसके बाद आपका कौन सा टॉपिक आएगा, बादल आएगा। बादल से भी कई आपके पेपर में क्वेश्चन बन चुके हैं, ठीक है, प्रीवियस ईयर में, ठीक है। बादल के बाद आपके कौन से टॉपिक आएंगे, स्थानीय पवन। कितने पवन आपके यहाँ वर्ल्ड में हर जगह, मतलब ये जो जैसे हमारे यहाँ क्या लू चलती है, हम सबका क्या कहते हैं गर्मियों में लू चलती है, तो ऐसे हर जगह नाम दिया गया है, तो उसको भी देखेंगे। कम से कम यहाँ पर जो गर्म स्थानीय पवने हैं और ठंडे स्थानीय पवने हैं, इनको हम पूरा ये मैप लाएं, इसी मैप में डिनोट करके करेंगे ताकि आपको पूरी तरह से याद हो जाएगा। आप पेपर देखेंगे, यहाँ से बार-बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। अब इसके बाद दिन रात के बारे में देखेंगे, जो हवाएं चलती हैं, समीर चलता है, ठीक है। वन, ये 2019 में पता नहीं कैसे यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बन गया था, चाहे आपका बीओ हो, चाहे आपका उत्तर प्रदेश पीसी, उत्तर प्रदेश पीसीएस में वन से दो क्वेश्चन लगातार बन गया था, वो मैं दिखाता हूँ। ये देखिए 2019 में और 2019 में दोनों ही एक ही टाइप के क्वेश्चन बन गया था, ठीक है। तो ये सब आज हम डिटेल में करने वाले हैं। थोड़ा सा ये कल वीडियो नहीं आ पाया था क्योंकि इसी सब को देखना था कहाँ से क्वेश्चन बन रहे हैं, किस प्रकार से, क्योंकि मैं कंटेंट के साथ कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करता। हो सकता वीडियो लेट आए, ठीक है, वो चलेगा, लेकिन कंटेंट के साथ कोई कंप्रोमाइज़ नहीं, ठीक है। तो चलते हैं हम बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। अगर इस pdf को आपको लेना होगा तो टेलीग्राम से चैनल पर लिंक दिया गया है, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। और ये आपका जो ये आपका आज वीडियो आ रहा है, इसके बाद एक आपका जलवायु और मिट्टी का ये वीडियो, उसमें आप वर्ल्ड की जनजातियां होंगी, ठीक है, 3-4 चैप्टर उसमें हो जाएगा और एक आपका आर्थिक भूगोल होगा, ठीक है, उसमें लगभग 3 लेक्चर और आपके world geography के बचे हैं, इसके बाद पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। मैं चाहता तो एक ही दो दिन में कंप्लीट कर देता, लेकिन मैं ये नहीं चाहता कि कोई क्वेश्चन छोटे, ठीक है, तो इसीलिए मैं कहता हूँ कोई कंप्रोमाइज आपका इससे नहीं करूँगा, ठीक है, लेट भले हो, ठीक है। तो चलते हैं, हम शुरू करते हैं। जो इसको जिन लोगों को पसंद आएगा प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, इतना हम आपके साथ मेहनत करते हैं, ठीक है। इसी का लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। यहाँ पर हर चीज़ें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ही मिलती है, ठीक है। तो चलते हैं, देखते हैं पहले आर्द्रता। आर्द्रता में पहले आर्द्रता होती क्या है। आर्द्रता कुछ नहीं याद करिए, सिर्फ जो हवाएं होती हैं अगर उसमें कुछ जल जल मिल जाता है तो उसी को आर्द्रता कहते हैं, ठीक है। वायुमंडल में उपस्थित जल का गैसीय रूप ही आर्द्रता कहलाता है, ठीक है। तो मतलब जो गैस होता है अगर उसमें थोड़ा सा जल मिल जाए, मतलब बहुत ज़्यादा जल मिल जाएगा तो तो बारिश हो जाएगी, थोड़ा सा हल्का सा जल मिल जाए तो जिससे थोड़ा सा लगे कि हाँ वो आर्द्रता टाइप है, ठीक है, तो उसी को आर्द्रता कहते हैं। बस यही कॉन्सेप्ट याद करिए। बस वायुमंडल में उपलब्ध जल का गैसीय रूप या जलवाष्प जिसको कहते हैं वही आर्द्रता कहलाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जल को वाष्प या गैस में परिवर्तित होने के लिए ऊष्मा के रूप में ऊर्जा गुप्त ऊष्मा कहलाती है। देखिए क्या होता है, जो जल होता है उसको क्या होता है, वाष्प में परिवर्तित हो जाता है। जब काफ़ी गर्मी पड़ती है तो वो क्या बन जाता है, वाष्प में बढ़ जाता है या गैस में परिवर्तित हो जाता है। उसी परिवर्तन करने के लिए जो ऊष्मा की आवश्यकता होती है या जो ऊर्जा होती है उसको क्या कहते हैं, गुप्त ऊष्मा, लेटेंट हीट कहलाता है, ये याद रखेंगे। अब देखिए यहाँ पर किसी निश्चित तापमान पर, ये थोड़ा सा इसी आर्द्रता के बारे में ही लिखा गया है। किसी निश्चित तापमान पर वायु के निश्चित आयतन में अधिकतम नमी धारण करने की क्षमता वायु की आर्द्रता सामर्थ्य कहलाती, मतलब उसकी कैपेसिटी कितनी है, ठीक है। यही पूछा गया था कि अगर क्या होता है आर्द्रता, मतलब ये Humidity कैपेसिटी क्या होती है, तो ये मतलब कितना वायु नमी धारण कर, कर सकता है। किसी निश्चित तापमान पर वायु के निश्चित आयतन में अधिकतम नमी धारण करने की क्षमता ही क्या कहती है, वायु की आर्द्रता कहलाती है, ठीक है। अब देखिए ग्रीष्मकाल में क्या होता है, मौसम उमस वाला होता है तो आर्द्र ऊष्मा होती है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछ लिया गया था कि ग्रीष्मकाल में मौसम किस प्रकार का होता है, तो उमस वाला होता है। शायद किसी पेपर में उत्तराखंड या किसी पेपर में ये पूछा गया था, ठीक है। अब देखते हैं वायु दाब। अभी तो हम यहाँ थोड़ा सा डिट मतलब एक ओवरव्यू आर्द्रता के बारे में ले लिए। सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट वायु दाब है। वायु दाब क्या होता है, अब देखते हैं वायु दाब होता क्या है। वायु का अपना भार होता है, कोई भी वायु वायु हो उसका एक अपना ही वेट होता है, ठीक है, जो किसी क्षेत्रफल के ऊपर विस्तृत वायु स्तंभ या धरातल पर लंबवत दबाव डालता है। कभी भी वायु दाब हमेशा देखे होंगे वो हमेशा लंबवत दबाव डालता है, ठीक है।
इस दबाव डालने की क्रिया को ही वायु दाब कहते हैं। ठीक है, पहले वायु दाब होता क्या है ये भी याद रखिएगा। किसी स्थान पर जो लंबवत दबाव डाला जाता है हवा के द्वारा, वही वायु दाब होता है। इसे बैरोमीटर प्रति इकाई क्षेत्रफल पड़ने वाले बल के रूप में मापते हैं। जब बैरोमीटर से मापते हैं वायुदाब तो ये देखा जाता है कितना प्रति इकाई क्षेत्रफल पर ये पड़ रहा है। ठीक है, तो उसी को माप लेते हैं, तो उसी को बैरोमीटर से किससे मापते हैं, बैरोमीटर से मापते हैं। ठीक है, अब देखिए यूपीपीसीएस 2014 में यही क्वेश्चन पूछा गया था, वायु दाब सबसे कम होता है। वायु दाब सबसे कम कब होता है? तो वायु दाब सबसे कम कब होता है? ग्रीष्म ऋतु में होता है, सबसे कम ग्रीष्म ऋतु में। याद रखिएगा, हमेशा एक बात जरूर याद रखिएगा, जब आपको प्रेशर, कभी भी प्रेशर चैप्टर आए, कभी भी प्रेशर पढ़िए तो दो चीज़ें बार बार याद रखिए, हमेशा याद रखिएगा, कभी भी आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा। पहला क्या चीज़ें याद करेंगे, दो पॉइंट आप याद रखेंगे। फर्स्ट पॉइंट आप याद रखेंगे कि जो वायु दाब होता है, प्रेशर होता है, हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर के जो हवा होती है वो हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलती है। ठीक है, हवा क्या होता है, हाँ कभी-कभी ये चेंज हो जाता है, किसी वो एक्सटर्नल चीज़ें होती हैं या कोरियोलिस बल होता है उसके कारण कभी चेंज होता है। और हमेशा जो होता है, हमेशा हाई हवाएं जो होती है हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ ही चलती है। एक कॉन्सेप्ट ये याद रखिएगा, एक पॉइंट। दूसरी ये पॉइंट याद रखिएगा कि जब वायु दाब का हमेशा टेम्परेचर के साथ इन्वर्स रिलेशन होता है, ठीक है, मतलब उल्टा रिलेशन होता है। क्या होता है, जैसे अगर वायु क्या प्रेशर बढ़ता है, ठीक है, प्रेशर बढ़ता है तो टेम्परेचर हमेशा कम होगा, ये भी याद रखेंगे। कभी भी जहाँ प्रेशर ज़्यादा होगा वहाँ टेम्परेचर कम होगा, या जहाँ टेम्परेचर अधिक होगा वहाँ प्रेशर कम होगा। जैसे हम बात अगर करते हैं, हमारी पृथ्वी है, इस पृथ्वी में जो आपका इक्वेटर है, विषुवत रेखा है, इस इक्वेटर पर आप देखेंगे हमेशा टेम्परेचर ज़्यादा रहता है। क्यों ज़्यादा रहता है? क्योंकि सूर्य की किरणें जो होती है वो उस पर साल भर पड़ती रहती हैं। जब साल भर पड़ती रहती है तो वहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा होता है। तो हमेशा जो विषुवत रे-, विषुवत रेखा या इक्वेटर जिसको आप कहते हैं वो होता है, वहाँ पर हमेशा टेम्परेचर अधिक होता है और प्रेशर कम होता है। तो प्रेशर हमेशा विषुवत रेखा पर कम होता है। अभी सब आगे देखेंगे कि जो वायुदाब पेटियां हैं इसी टेम्परेचर प्रेशर पर किस तरह बेस होती हैं। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा, वायुदाब सबसे कम होता है ग्रीष्म ऋतु में। पीसीएस 2014 में यही सिंपल क्वेश्चन पूछ लिया गया था।
अब देखते हैं बैरोमीटर। देखिए बैरोमीटर में आप हमेशा सिर्फ एक ही चीज़ पढ़ते होंगे कि पारे के तल का अचानक गिरावट तूफान आने का सूचक है। सभी टीचर सिर्फ इतना ही पढ़ाते हैं, लेकिन आप कुछ और पढ़िए क्योंकि आपका पेपर धीरे धीरे टफ बन रहा है। हमेशा यही सब पढ़ते गए हैं कि जो पारे पारा जब मतलब पारा गिर जब बैरोमीटर में जब पारा अचानक गिर जाता है तो लगता है कि हाँ तूफान आने का सूचक है, तो ये तो याद करना ही पड़ेगा, इसको तो आपको याद ही होगा, ठीक है। लेकिन ये भी याद रखेंगे कि जो पहले पारे जो, जो पहले गिरना मतलब पारा पहले गिरता है धीरे धीरे, पुनः धीरे धीरे उठता है। मान लीजिए ये आपका बैरोमीटर है, पारा पहले धीरे धीरे गिर रहा है, ऐसे धीरे धीरे गिर रहा है, लेकिन अचानक से धीरे धीरे क्या होता है, बढ़ रहा है, बढ़ता है, कुछ देर मतलब गिरता है फिर बढ़ता है, तो वो क्या होता है, वर्षा की स्थिति का सूचक होता है। किसका स्थिति का सूचक होता है, वर्षा की स्थिति। तो सभी कुछ याद करिए, हमेशा यही ना याद करिए, कुछ अलग भी याद करिए, ठीक है। इसीलिए मैं कहता हूँ इस चैनल पर आपको हमेशा जो भी कंटेंट मिलेगा एक एडवांस लेवल का ही मिलेगा। तो पहले पारे पहले गिरना पुनः धीरे धीरे बढ़ना, ये क्या होता है, वर्षा की स्थिति का सूचक होता है। अब यहाँ पर क्या होता है, पारे के तल का लगातार बढ़ना, कभी भी हमेशा देखते होंगे हमेशा, अब यहाँ पर तो गिर गिरा दे रहा है, ठीक है, यहाँ पर गिरा के फिर बढ़ा रहा है, यहाँ पर क्या कर रहा है, पारे के तल के लगातार गिरना, ठीक है, मतलब लगातार ये गिर ही रहा है, तो प्रतिचक्रवाती और साफ मौसम का वो संकेत है, ठीक है। लगातार बढ़ना, लगातार बढ़ना और गिरावट दोनों अलग अलग, यहाँ तूफान आ रहा है तो यहाँ तूफान, यहाँ क्या हो रहा है, मौसम साफ हो जाएगा, ठीक है। तो पारे के तल का लगातार बढ़ना साफ मौसम का संकेत देता है, ये इतना ये याद रखेंगे। अब देखिए समदाब रेखाएं क्या होती है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि समदाब रेखाएं क्या होती है। देखिए समदाब रेखाएं, जैसे आप ये कर्क रेखा, मकर रेखा, Tropic of Capricorn, Tropic of Cancer या इक्वेटर, ये सब पढ़ते होंगे। ये सब ऐसा नहीं है कि पृथ्वी पर बनी है, कहीं रेखा आपको कहीं दिखता है, आप देखते होंगे क्या, आप जैसे आपके आसपास आप देखते होंगे कि कर्क रेखा हो सकता है, कर्क रेखा तो अभी मान लीजिए उत्तर प्रदेश से नहीं, मैक्सिमम लोग वीडियो हो सकता है उत्तर प्रदेश या बिहार से देख रहे हों, तो उत्तर प्रदेश बिहार से तो नहीं जाती है कर्क रेखा, लेकिन आपके अगर मैं उत्तर प्रदेश की बात करूं तो साढ़े बयासी डिग्री क्या जाती है, एक मानक समय रेखा जाती है, वो कहाँ, इलाहाबाद से जाती है, नैनी से, ठीक है। कभी कभी ऑप्शन में मिर्जापुर दिया रहता है, कभी नैनी, तो जो भी दिया रहे आप लगा दीजिएगा, ठीक है। तो वहाँ पर क्या होता है, वहाँ कभी आपको दिखता है क्या कि यही जा रहा है, तो वो कभी दिखता नहीं, ठीक है। तो वो हमेशा काल्पनिक रेखाएं ये होती हैं, ठीक है। क्या होती है, हमेशा काल्पनिक रेखाएं ही होती है, मतलब मनुष्य के द्वारा बना दिया गया है ताकि याद रहे कि हाँ यहाँ पर समय है, यहाँ पर दूसरा समय है, अपने हिसाब से मनुष्य बनाया है।
औसत सागर तल पर समान वायुदाब वाले स्थानों को मिलाना वही समदाब रेखाएं होती हैं। मतलब ये देखा जाता है कहाँ कहाँ पर दाब समान है, ठीक है, तो वही समदाब रेखाएं दे, दे, ले ली जाती हैं, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। अब देखिए समदाब रेखाएं एक छोटा सा पॉइंट था। अब यहाँ पर जो है वायुदाब पेटियाँ, ये थोड़ा सा बड़ा कॉन्सेप्ट है, यहाँ पर देखते हैं क्या। अब देखिए वायुदाब पेटियाँ जो होती हैं ये आपकी कितनी वायुदाब पेटियाँ होती हैं, सात वायुदाब पेटी होती हैं। देखिए इंग्लिश में भी लिख दिया हूँ, हिंदी में, ताकि आपको कन्फ्यूज ना हो, ठीक है। अब देखिए ये सात वायुदाब पेटी जो होती हैं इनकी उत्पत्ति का कारण क्या होता है। पहला, अभी मैं सिर्फ वायुदाब पेटियाँ पे अभी चला हूँ, ठीक है, ये अब वो यहाँ ऊपर सब अब भूल जाइए, सिर्फ वायुदाब पेटियों पे आइए, ठीक है, क्योंकि बहुत ही इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट आपका बनने वाला है यहाँ पर। तो हमने क्या कहा, वायुदाब पेटियाँ कितनी होती हैं, सात वायुदाब पेटियाँ होती हैं। उत्पत्ति का उनका कारण क्या होता है, तो दो चीज़ें अभी हमने क्या बताया, यहाँ पर बताया था कि जो हमेशा जो वायुदाब मतलब हवा होती है हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ चलती है, ठीक है। तो वहाँ पर क्या होता है, टेम्परेचर, तापीय कारण, जहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा होगा वहाँ पर प्रेशर कम होगा, ठीक है। तो तापीय एक कारण हो जाता है, मतलब जहाँ तापमान बढ़ जाएगा वहाँ प्रेशर अपने आप, तो एक कारण याद रखिएगा टेम्परेचर। वायुदाब पेटियों की उत्पत्ति का कारण एक क्या है, टेम्परेचर। दूसरा क्या क्या है, गत्यात्मक कारण। गत्यात्मक को इंग्लिश में कोरियोलिस बल कहते हैं, ठीक है। दूसरा कारण क्या है, कोरियोलिस बल। तो आपसे अगर कोई पूछे कि वो जो वायुदाब पेटियां हैं धरातल पर, ये किस उत्पत्ति कैसे इनकी होती है, तो आप एक वर्ड में बताइएगा टेम्परेचर से इनकी उत्पत्ति होती है। अगर वो पूछेंगे हमें समझाइए कि टेम्परेचर से कैसे उत्पत्ति होती है, तो आप यही कहिएगा जहाँ टेम्परेचर ज़्यादा होगा लाइक के विषुवत रेखा मतलब इक्वेटर पर, वहाँ ऑलरेडी प्रेशर कम होगा। तो ये एक बार समझा दीजिएगा। एक ये समझा दीजिएगा कोरियोलिस बल। अब देखिए कोरियोलिस बल के बारे में याद रखिएगा, जो कोरियोलिस बल होता है उसका मान भूमध्य रेखा पर जीरो होता है, मतलब बहुत ही कम होता है, मतलब जीरो के बराबर होता है, और ध्रुवीय क्षेत्रों में अधिक होता है। याद रखिए जो पोल होता है वहाँ पर अधिक नहीं होता है, पोल के थोड़ा सा नीचे, ठीक है, उपध्रुवीय ध्रुवीय स्थानों पर ज़्यादा होता है, ठीक है। मतलब आप यही एक मेन हिसाब से कह दीजिएगा कि ध्रुवीय क्षेत्रों में ज़्यादा होता है और ये कोरियोलिस बल का मान और भूमध्य रेखा पर जीरो होता है, ये याद रखिएगा कोरियोलिस बल के बारे में। ये, ये मतलब थोड़ा सा कॉन्सेप्ट रख लीजिएगा, ठीक है। अब चलते हैं हम यहाँ पर देखते हैं जो सात वायुदाब पेटियाँ होती हैं ये कैसे बनाती हैं। अब देखिए जो सात वायुदाब पेटियाँ होती हैं उसमें भी डिवाइड किया गया होता है। तीन जो होती हैं निम्न वायुदाब पेटियाँ होती हैं। तीन निम्न वायुदाब पेटियाँ कौन कौन सी होती हैं, ये देखिए आपका एक जो आपका इक्वेटोरियल लो Pressure belt जो होता है, भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब बेल्ट, ये तो सबसे इम्पोर्टेंट है, ठीक है। पृथ्वी जब आप पढ़ते हैं तो सबसे यही तो बार बार हमेशा पढ़ते हैं।
ये वाला देखिए, ठीक है। तो ये पहला क्या होता है, निम्न वायुदाब पेटियाँ, इक्वेटोरियल लो Pressure belt में मतलब तीन, तीन क्या होती है, निम्न वायुदाब पेटियाँ, नंबर पहला तो एक बता दिए। दूसरा आपका कौन सा होता है, सब polar low Pressure belt, उपध्रुवीय निम्न वायुदाब पेटियाँ, ये दूसरा हो गया, मतलब इसका नीचे भी वही होता है, ठीक है। तो तीसरा आपका हो गया सब पोलर लो Pressure belt, तीन। तो यही तीन क्या होता है, लो Pressure belt होता है। तो हम तीन कौन कौन से बताएं, उपध्रुवीय निम्न वायुदाब पेटियाँ, भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब पेटियाँ और उपध्रुवीय निम्न वायुदाब पेटियाँ। एक साउथ में होता है, एक नॉर्थ में होता है। ये तो एक होता ही है, और जो भी सब होते हैं वो नॉर्थ साउथ में मतलब उनका सिक्वल होता है, मतलब सिक जो जैसे मूवी में देखे होंगे उनका डबल रोल होता है, ऐसे यहाँ पर भी एक बना दिया जाता है तो नीचे भी उनका डबल रोल हो जाता है, ठीक है। जो ऊपर जो फिनोमिना होता है, जो घटनाएं घटती हैं वही नीचे भी घटती हैं। अब देखते हैं, ये हो गया। अब चार उच्च वायुदाब पेटियाँ कौन सी होती हैं, तो ये जो इक्वेटोरियल बेल्ट है इसके जस्ट ऊपर आप देखेंगे सब sub tropical high pressure belt, ये वाला देखते हैं जो आपका कौन से है, उपोष्ण उच्च वायुदाब पेटी। ये देखिए यहाँ पर अगर आप दिख, दिखाते हैं हम, ये देखिए जो आपका येलो कलर से है ये कौन सा है, उच्च वायुदाब पेटियाँ, और जो ग्रीन कलर से आपको दिख रहा होगा वो निम्न वायुदाब पेटियाँ होती हैं, ठीक है। तो ये जो उप उपोष्ण उच्च वायुदाब पेटी, यहाँ पर उपोष्ण उच्च वायुदाब पेटी ये लगभग 30 से 35 के अक्षांशों के मध्य पड़ती हैं, ठीक है, 30 से 35 डिग्री, और ये भी 30 से 35 डिग्री, दो तो ये हो गया और दो आपका ध्रुव वाला हो गया, ध्रुवीय उच्च वायुदाब और ध्रुवीय उच्च वायुदाब। तो कैसे देखेंगे, ये तो याद ही हो जाएगा यहाँ पर कैसे ये ध्रुवीय वाला, क्योंकि यहाँ पर टेम्परेचर बहुत कम है। जब टेम्परेचर बहुत कम होता है तो प्रेशर ऑलरेडी ज़्यादा हो जाता है, तो यही देखिए उच्च वायुदाब हो गया। अब ध्रुवों पर क्या आपको लगेगा कि यहाँ टेम्परेचर ज़्यादा होता है? टेम्परेचर तो एकदम बर्फ़ जैसा, मतलब बर्फ़ ही होता है ना वहाँ पर, एकदम बर्फ़ जम जाता है। तो उच्च ध्रुवीय उच्च वायुदाब दो हो गया, एक नॉर्थ में हो गया, एक साउथ में हो गया, एक भूमध्य रेखीय जो रेखीय निम्न वायुदाब है उसके जस्ट बगल में ऊपर देखेंगे उपोष्ण उच्च वायुदाब और उपोष्ण उच्च वायुदाब। ये अब आप पूछेंगे, ये अभी मैं बताऊंगा इसमें कैसे यहाँ पर निम्न वायुदाब है और यहाँ पर कैसे उच्च वायुदाब है, वो कॉन्सेप्ट आपको अब बताते हैं। चलते हैं, पहले हम क्या देखेंगे, भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब। पहले हम इक्वेटर जीरो डिग्री वाला ही याद कर लेते हैं, इक्वेटोरियल लो Pressure belt, इसके बारे में हम देखते हैं, इसके बाद सब कुछ हम देखेंगे। इसको हमने कहाँ पर लिखा है, यहाँ पर लिखा है भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब पेटी, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पर, ये देखिए, हाँ, अब इसके बारे में अगर हम देखते हैं, यहाँ पे क्या करा है, इस पेटी का विस्तार भूमध्य रेखा के दोनों ओर पाँच डिग्री अक्षांशों तक मिलता है। मतलब अगर आपका एक मतलब इक्वेटर ये जाता है, इसके पाँच यहाँ पर डिग्री, पाँच यहाँ पर डिग्री, यहाँ पर देखते हैं, ये देखिए जीरो डिग्री है, यहाँ पर पाँच डिग्री इधर जाता है, पाँच डिग्री, कभी-कभी दस डिग्री दे दिया जाता है, लेकिन मेनली पाँच ही लिया जाता है, ठीक है। तो पाँच डिग्री ऊपर और पाँच डिग्री नीचे पर मिलता है। भूमध्य रेखा पर वर्ष भर सूर्य की किरणें क्या होती हैं, लंबवत पड़ती है, जिस कारण क्या होता है, तापमान अधिक होता है। जब भी तापमान अधिक कहे तो प्रेशर हमेशा ज़्यादा कर दीजिएगा, ठीक है, वो प्रेशर कम कर दीजिएगा। तापमान अधिक हो जाएगा तो प्रेशर कम हो जाएगा। अधिक होने के कारण हवाएं गर्म होकर फैलती हैं, जिसके कारण ऊपर उठती हैं, जिससे सदा निम्न वायुदाब बना रहता है। क्या होता है, मान लीजिए वहाँ पर वर्ष भर क्या होता है, टेम्परेचर है, तो टेम्परेचर क्या हवाएं क्या होती हैं, कोई भी हवा जब होगी तो वो अगर हवा ठंडी होगी तो हमेशा हवा जब ठंडी होगी तो हमेशा नीचे बैठेगी, और जो गर्म हवा होती है वो हमेशा ऊपर जाती है। कैसे, जब आप देखे होंगे घर में रोशनदान नीचे क्यों नहीं लगाया जाता, हमेशा रोशनदान जो होता है ऊपर ही लगाया जाता है। क्यों? जानते हैं कि गर्मियों में जब गर्म हवाएं होंगी वो ऊपर उठेंगी तो वो रोशनदान के थ्रू क्या हो जाएगी, बाहर चली जाएंगी, ठीक है। इसीलिए हमेशा रोशनदान ऊपर लगाया जाता है, नीचे भी लगा देते कि नीचे से निकल जाए, तो ऐसा नहीं होता, ऊपर ही लगाया जाता है, ठीक है, जो रोशनदान होता है घर में, ठीक है। तो यही या, याद रखिएगा कि जो ऊपर हवाएं यहाँ पर ये विषुवत रेखा पर हवाएं ऊपर उठती हैं, वहाँ पर क्या होता है, निम्न वायुदाब क्रिएट हो जाता है, क्योंकि हवाएं ऊपर जा रही हैं सब, तो वहाँ पर निम्न वायुदाब क्रिएट ही होगा, ठीक है। तो याद रखिएगा यही, हवाएं गर्म होकर फैलती हैं जिससे ऊपर उठती हैं और सदा निम्न वायुदाब बना रहता है। यह पेटी काफ़ी शांत होता है, मतलब अगर इस पेटी की हम बात करें, इसी पेटी की बात कर रहे हैं, ये पेटी बहुत ही शांत होता है। जब बहुत ही शांत होता है तो क्या होता है, इस पेटी को डोल ड्रम कहा जाता है। ये क्वेश्चन आया है, कौन सी पेटी को डोल ड्रम कहा जाता है या डोल ड्रम पेटी कैसी होती है, तो डोल ड्रम पेटी बहुत ही शांत होती है। अब ये देखिए, डोल ड्रम की पेटी में पश्चिम से पूर्व विषुवतीय पछुआ हवाएं चलती हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा गया था कि डोल ड्रम पेटी में हवाएं कहाँ से कहाँ तक चलती हैं, तो डोल ड्रम पेटी में हवाएं जो होती हैं पश्चिम से पूर्व पछुआ हवाएं चलती हैं, ठीक है। विषुवतीय पछुआ हवाएं जो होती हैं पश्चिम से पूर्व चलती हैं डोल ड्रम पेटी में, ठीक है। तो डोल ड्रम पेटी अगर कभी भी आपके पेपर में आ जाएगी कहाँ पे होती है, तो ये डोल ड्रम पेटी कहाँ पे होती है, इक्वेटर के पास ही, भूमध्य रेखा वहाँ पे दिया रहेगा, मत लगाइएगा, सिर्फ लगाइएगा इक्वेटर के पास होती है, ठीक है। आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा होगा। अब देखिए, आपको अभी हमने क्या बताया, ये इसका कॉन्सेप्ट सिर्फ इतना याद रख लीजिए भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब की पेटी का, कि यहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा होता है, प्रेशर कम होता है, बस ये यही याद रखिएगा। अब देखिए अब क्या याद करेंगे, दूसरा याद करेंगे, एक ही याद कर लीजिए, ऊपर नीचे वही होगा, ठीक है। उपोष्ण उच्च वायुदाब पेटी। अब देखिए यहाँ पर क्या होता है, उपोष्ण, यहाँ से एक ही क्वेश्चन ज़्यादा बनता है अश्वहार्स वाला। अब देखिए उपोष्ण उच्च वायुदाब पेटी कैसे यहाँ पर क्रिएट हो जाता है, क्यों? अब देखिए जो यहाँ से हवाएं उठती हैं, जो क्षोभ मंडल पे, मतलब नीचे से नहीं ऊपर जब उठ, उठ, उठती हैं तो क्षोभ मंडल से ये हवाएं किधर जाती हैं, इस साइड जाती हैं, ठीक है, और ये हवाएं इस साइड से जाती हैं। ये देखिए ये हवाएं कहाँ है, लो प्रेशर, ये देखिए, ठीक है, ये वाला हवाएं इधर, ठीक है। तो ये जो हवाएं होती हैं ये अब ये तो धरातलीय है तो ठीक है, धरातल दो हवाएं चलती हैं, एक धरातल के सहारे चलती है, एक एकदम ऊपर चली जाती हैं, वो हवाएं चलती हैं। तो ये जो सब ट्रॉपिकल बेल्ट है, ये यहाँ पर जो हवाएं उठती हैं, ये देखिए अभी मैं दिखा रहा हूँ, इस पेटी का विस्तार 30 डिग्री से 35 डिग्री अक्षांशों के मध्य पाया जाता है। इस पेटी का विकास कोरियोलिस बल के कारण होता है। देखिए अब आपका जो ये है, आप कहेंगे तो ये 30 से 35 डिग्री के बीच में टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। यहाँ पर क्या होना चाहिए, प्रेशर कम होना चाहिए, मतलब वो टेम्परेचर हाई होता है ना तो प्रेशर कम ही होना चाहिए, क्योंकि 30 से 35 डिग्री पे टेम्परेचर काफ़ी रहता है, ये मतलब नहीं है कि कम रहता है, काफ़ी हाई रहता है, ठीक है। लगभग जैसे आपके साढ़े तेईस कर्क रेखा पर देखते हैं टेम्परेचर बहुत ज़्यादा रहता है, ठीक है। तो वहाँ भी ज़्यादा ही नहीं अंतर है, सात ही डिग्री का अंतर है, तो टेम्परेचर हाई होना चाहिए। तो आपके दिमाग में यही आता होगा कि यहाँ पर वो भी हाई होना चाहिए, टेम्परेचर हाई होना चाहिए, तो क्या होना चाहिए, यहाँ पर निम्न वायुदाब होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता है, ठीक है। क्या आ जाता है बीच में, कोरियोलिस बल आ जाता है। कोरियोलिस बल के कारण क्या होता है, यहाँ पर उच्च वायुदाब क्रिएट हो जाता है, ठीक है। उपोष्ण उच्च वायुदाब से उठने वाली हवा भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब की ओर प्रवाहित होने लगती है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, जो धरातलीय वाली होती है, अब यहाँ पर मैं दिखा रहा था, ये इधर प्रवाहित होने वाले वो लगती है, लेकिन जो क्षोभ मंडल के ऊपर हवाई जब उठती है निम्न वायुदाब से, तो ये उधर प्रवाहित होने लगती है। तो हमेशा याद रखिएगा, कोरियोलिस बल के कारण ये जो वायुदाब पेटी है, उपोष्ण उच्च वायुदाब पेटी, जिसको आप कहते हैं सब ट्रॉपिकल हाई Pressure belt, ये कोरियोलिस बल के कारण उत्पन्न होती है। किस कारण उत्पन्न होती है? कोरियोलिस बल के कारण उत्पन्न होती है, ठीक है। यहाँ पर आपका वो टेम्परेचर प्रेशर वाला कॉन्सेप्ट नहीं लग पाता, इसीलिए दो पार्ट में आपको मैंने पहले ही बता दिया था कि जो ये वायुदाब पेटी या Pressure belt होती है, दो इफेक्ट होते हैं उसका क्रिएट होने के लिए, ठीक है। कौन कौन सा, एक तापीय टेम्परेचर होता है, दूसरा कोरियोलिस। अब ये वाला क्या है, कोरियोलिस के कारण होता है। अब देखते हैं यहाँ पर निम्न वायुदाब की ओर प्रवाहित होने लगती हैं। 30 से 35 अक्षांशों को हार्स अक्ष अथवा अश्व अक्षांश कहते हैं। अब देखिए यहाँ आपको अश्व अक्षांश या हार्स अक्षांश क्यों कहा जाता है? देखिए इसका कोई एक कॉन्सेप्ट नहीं है, इसका हिस्ट्री से रिलेटेड थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है, क्योंकि जब पहले इस क्षेत्र में क्या होता था, ये शिप चलती थी तो क्या होता था, इससे उसी शिप पर, मतलब बहुत बड़ी शिप नहीं होती थी, वो मैन मेड, मतलब बहुत सभी मैन मेड होती, लेकिन वो क्या होता है उतना टेक उसमें वो मॉडर्न तरीके से नहीं बनती थी, ठीक है। ये नाव जो होती थी आप कह सकते हैं बड़ी बड़ी नावें, तो वो क्या होता उस पर घोड़े लदे होते थे। अब यहाँ पर क्या होता था, हाई प्रेशर है, कह रहे हैं उच्च वायु दाब है। अब यहाँ पर उच्च वायु दाब है, वैसे भी आपका शिप अंदर धसेगी, ठीक है। और ये दूसरा क्या कह रहे हैं, इस पर जो घोड़े लदे हैं उससे और भारी हो जाता था। तो जैसे ही शिप इस क्षेत्र में प्रवेश करती थी, क्या करते थे जो नाविक होते थे उस पर, जो जहाज पर, वो क्या करते थे, अपने घोड़े को समुद्र में फेंक देते थे। क्यों? क्योंकि हाई प्रेशर जनरेट हो जाता था, ठीक है, तो डूबने का डर रहता था नाव के, ठीक है। तो उसको घोड़े को क्या करते थे, नाव में वो समुद्र में फेंक देते थे ताकि उनकी नाव जो है थोड़ी सी सही से चल पाए, ठीक है। तो याद रखिएगा, इसीलिए इसको अश्व अक्षांश कहते हैं और इसका दूसरा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। तो अश्व अक्षांश क्या होता है वही याद रखिएगा, 30 से 35 डिग्री अक्षांशों को अश्व अक्षांश कहते हैं, ठीक है, ये याद रखेंगे। अब देखिए यहाँ पर उपध्रुवीय निम्न वायु दाब पेटी। अब देखिए यहाँ पर उपध्रुवीय, अब देखिए एक ऐसे याद रखिएगा, भूमध्य रेखीय निम्न वायु दाब, फिर उच्च, फिर निम्न आएगा। अब देखिए निम्न वायु दाब पेटी क्या होता है, इस पेटी का विस्तार दोनों गोलार्धों में 60 से 65 अक्षांशों के मध्य पाया जाता है। इस पेटी में वर्ष भर तापमान कम होने के बावजूद भी यहाँ का, यहाँ जो तापमान हमेशा कम होता है, यहाँ निम्न वायुदाब मिलता है, ठीक है। तो ये भी आप देखिएगा, यहाँ पर तापमान कम है लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, निम्न वायुदाब मिल रहा है। क्यों? क्योंकि कोरियोलिस बल के कारण। तो याद रखिएगा ये जो दोनों नीचे दिया गया है, उपोष्ण उच्च वायुदाब दाब और उपध्रुवीय निम्न वायुदाब, इनका कैसे ये Pressure belt क्रिएट हो रहे हैं, तो ये Pressure belt हमेशा कोरियोलिस बल के कारण कर, मतलब क्रिएट हो रहे हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ध्रुवीय उच्च वायुदाब, अब देखिए ये तो आपका उसी के थ्रू आपका टेम्परेचर वाला कॉन्सेप्ट लग जाएगा। तो इसमें कैसे होगा, ध्रुवीय उच्च वायुदाब, यहाँ पर उच्च वायुदाब कैसे होगा, क्योंकि यहाँ पर टेम्परेचर ऑलरेडी कम है। जब टेम्परेचर कम होगा तो प्रेशर हाई होगा, तो वही प्रेशर हाई बोल दिया है कि ध्रुवीयों में, ध्रुवीय क्षेत्रों में उच्च वायुदाब होता है, ठीक है।
क्यों? क्योंकि आप बता दीजिएगा कि यहाँ पर उच्च वायुदाब पेटी क्यों होती है, क्योंकि यहाँ पर टेम्परेचर कम होता है, ठीक है। अब देखिए ये आपका अभी हमने क्या क्या बताया कि टेम्परेचर के अकॉर्डिंग कौन कौन से क्रिएट हो रहे हैं, भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब और ये ध्रुवीय उच्च वायुदाब, ठीक है। ये क्या हो दोनों हो रहे हैं, ये टेम्परेचर के कारण क्रिएट हो रहे हैं, ठीक है। और ये वाला कोरियोलिस बल के कारण क्रिएट हो रहे हैं, ठीक है। तो ये याद रखेंगे। तो यहाँ तक अभी हमने क्या क्या बताया, अब देखिए यहाँ पर ध्रुवीय उच्च वायुदाब ध्रुवों तथा समीपी, अब देखिए समीपी क्षेत्रों में निम्न ताप के कारण यहाँ तापमान में ठंडी और भारी हवाएं धरातल पर उतरती हैं। जो ठंडी और भारी हवाएं धरातल पर उतरती हैं, परिणाम स्वरूप यहाँ उच्च वायुदाब का आविर्भाव होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ध्रुवीय क्षेत्र में हवाएं ठंडी होगी तो जितनी भी हवाएं ठंडी होती हैं वो हमेशा क्या होती हैं, नीचे उतरती हैं, तो वहाँ पर उच्च वायुदाब क्रिएट हो जाता है, ठीक है। तो ये ध्रुवीय की बात कर रहे हैं, ये इसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा, थोड़ा सा कंसेप्ट आपको इसको ये समझना ही पड़ेगा, ठीक है। मैंने इतना थोड़ा सा सिंपल वे में बताने की कोशिश किया है, ठीक है। लेकिन जब मैं मेंस का पढ़ाऊँगा, अभी देखिए आपका प्री चल रहा है, जब मेंस का बताऊँगा आपको तब थोड़ा सा और डिटेल में बताऊँगा। अभी ज़्यादा डिटेल में बताने का मतलब नहीं, क्योंकि प्री आपका इससे ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। तो आप सिर्फ इतना याद रखिएगा कौन से जो पेटियाँ होती हैं, कितनी पेटियाँ होती हैं, तो सात वायुदाब पेटियाँ होती हैं, सात Pressure belt होते हैं, तीन जो तो निम्न वायुदाब पेटियाँ होती हैं, चार उच्च वायुदाब। अब देखिए यहीं पर क्या दिया गया है, ट्रेड विंड दिया गया है, ठीक है, व्यापारिक पवनें। अब व्यापारिक पवनें कुछ नहीं होती, आप अगर कहें सोच रहे होंगे तो व्यापारिक पवनें दोनों गोलार्धों में उपोष्ण उच्च वायुदाब कटिबंधों से विषुवतीय निम्न वायुदाब की ओर निरंतर बहने वाली पवनें होती हैं। कहाँ से कहाँ तक मैं बोल रहा हूँ, ये आपका जो उपोष्ण उच्च वायुदाब पेटी है यहाँ पर और यहाँ पर, ठीक है, ये दोनों दिख रहा होगा आपको, ये वाला एरिया और ये वाला एरिया। इसी से जो इस साइड बाहर आई है, यहाँ पर दिख रहा होगा ट्रेड विंड, ये देखिए ट्रेड विंड है, ये जो इस साइड बाहर आई है यही क्या होती है आपकी व्यापारिक ट्रेड विंड्स होती हैं, ठीक है। तो ट्रेड विंड्स क्या होती हैं, जो आप सिर्फ यही बताइएगा, उपोष्ण उच्च वायुदाब से, मतलब अगर sub tropical high pressure belt से क्या होता है, लो Pressure belt की तरफ। हमेशा हमेशा मैं भी यही बताया हूँ कि हमेशा हवाएं कैसे बहती हैं, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ बहती है। तो आप हमेशा दिमाग में यही रखिएगा कि ट्रेड विंड जब आ जाए तो आप कहिएगा जो sub tropical high pressure belt से लो Pressure belt की तरफ, इक्वेटोरियल लो प्रेशर के बेल्ट की तरफ जो हवाएं चलती हैं वही ट्रेड विंड होती हैं। ये देखिए यहाँ पर उपोष्ण उच्च वायुदाब है और निम्न वायुदाब, हम हमेशा बचाए हैं उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की ओर चलती हैं, तो ये क्या होता है, ये ट्रेड विंड्स होते हैं, ठीक है, ट्रेड विंड्स होते हैं, व्यापारिक पवनें होते हैं, ठीक है। बस इसमें यही याद रखिएगा। अब देखते हैं यहाँ पर क्या है, उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में व्यापारिक पवन की दिशा पूर्व से पश्चिम की ओर होती है। दिशा कौन सी होती है? पूर्व से पश्चिम की तो होती है होती है उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में, ठीक है, मतलब इक्वेटर के आसपास के क्षेत्रों में पूर्व से पश्चिम की ओर होती हैं। और शीतोष्ण में पछुआ पवन पश्चिम से पूर्व की ओर चलती है। तो शीतोष्ण में पछुआ पवन क्या होती है? पश्चिम से पूर्व की ओर चलती है, जिसके कारण महासागरों के पूर्वी खंड अधिक उष्ण होते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछ लिया गया था कहीं, ठीक है, तो याद रखिएगा शीतोष्ण में पछुआ पवन की पश्चिम से पूर्व की दिशा होती है, जिसके कारण महासागरों में पूर्वी खंड अधिक उष्ण होते हैं, ठीक है, ये याद रखिएगा, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पर उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में व्यापारिक जो पवन होते हैं प्रभाव के कारण पूर्वी खंडों की तुलना में महासागरों का पश्चिमी खंड अधिक उष्ण होते हैं। अच्छा, ये क्वेश्चन था, इसका आंसर यही दिया गया था, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। अब यहाँ पर यही क्वेश्चन आईएएस 2021 में एक क्वेश्चन पूछा गया था, दोनों आपका स्टेटमेंट सही है, दोनों स्टेटमेंट आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है, बढ़िया से। पर यहाँ क्या कह रहा है कि उष्ण उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में जो व्यापारिक पवन होती है, अभी जो हमने व्यापारिक पवन बताया उसी के बारे में बता रहा है कि पूर्वी खंडों की तुलना में महासागरों के पश्चिमी खंड अधिक उष्ण होते हैं, ठीक है। प्रभाव, व्यापारिक प्रभाव के कारण क्या होता है, पूर्वी खंडों की तुलना में महासागरों के पश्चिमी खंड अधिक उष्ण होते हैं। मतलब जो मान लीजिए ये आपका यस आकार का मैं कौन सा बना दे रहा हूँ, अटलांटिक ओशियन, ठीक है। तो इसमें कह रहा है कि जो पूर्वी खंड होता है उसकी तुलना में पश्चिमी खंड अधिक उष्ण होते हैं। मतलब ये वाला जो एरिया होगा ये ज़्यादा गर्म होगा, ये वाला कम गर्म होगा, ठीक है। तो शीतोष्ण क्षेत्र में पश्चिमी पवन पश्चिम पश्चिमी पवन पश्चिमी खंडों की तुलना में महासागरों के पूर्वी खंडों को अधिक उष्ण करते हैं। तो ठीक है, तो वही मतलब व्यापारिक पवन की बात करें कि अगर शीतोष्ण क्षेत्र की बात करें तो जो पश्चिमी पवन होती हैं पश्चिमी खंडों की तुलना में महासागरों के पूर्वी खंडों को अधिक उष्ण करती हैं। तो दोनों ही आईएएस मतलब आईएएस के एग्जाम में 2021 में यही दोनों स्टेटमेंट दिया था, आपको दोनों स्टेटमेंट सही मानना है, ठीक है। आप पे क्वेश्चन देखेंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, उत्तरी गोलार्ध की तुलना में दक्षिणी गोलार्ध में पश्चिमी पवन अधिक सशक्त अस्थायी क्यों होती है? क्योंकि उत्तरी गोलार्ध की तुलना में दक्षिणी गोलार्ध में क्या होता है, भूखंड कम है, ठीक है। कहाँ पर ज़्यादा भूखंड, अगर हम पृथ्वी की ऐसी बात करते हैं तो इस एरिया में भूखंड कम पड़ते हैं, इस एरिया में भू वो सॉरी इस इंडिया में भूखंड ज़्यादा पड़ते हैं, यहाँ भूखंड कम पड़ते हैं, ठीक है। तो यही कह रहा है कि उत्तरी गोलार्ध की तुलना में दक्षिणी गोलार्ध पश्चिमी पवन अधिक सशक्त होता है और अस्थाई होता है। क्यों? क्योंकि आप यही बताएंगे 2011 का ये भी क्वेश्चन है, आईएएस 2011 में आया है, ये 21 में, ये 11 में, तो वहाँ पर यही आंसर देना था कि उत्तरी गोलार्ध की तुलना में दक्षिणी गोलार्ध में भूखंड कम है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से बहुत क्वेश्चन पूछता है। गरजती चालीसा प्रचंड पचासा तीखता सा, चाठा साठा, दक्षिणी गोलार्ध में पश्चिमी ये पवनें होती हैं जिनको हम कहते हैं गरजती चालीसा प्रचंड। दक्षिणी गोलार्ध मतलब यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पर जो पवनें होती हैं, चाहे हिंद महासागर चाहे अटलांटिक ओशियन, ये जो यहाँ पवनें होती हैं उसी को कहते हैं प्रचंड पचासा चीखता साठा गजर गरजती चालीसा, ठीक है। ये बड़ी स्थिरता और शक्ति से बहती हैं, बहुत उसमें पावर होती है, ठीक है। यहाँ पर अब देखिए यहाँ पर दिशा क्या होती है, उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर इनकी दिशा होती है। I S 2020 में यही क्वेश्चन पूछा था, ठीक है। उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की तरफ इनकी दिशा होती है। लंबी चालीसा पवनें हिंद महासागर में प्रवाहित होती हैं, ये भी क्वेश्चन आ गया था। लंबी चालीसा पवनें कहाँ प्रवाहित होती हैं, हिंद महासागर में। अब देखिए रोरिंग फोर्टीज क्या होता है, सशक्त समुद्री हवाएं 40 डिग्री से 60, अब यही गरजती, इसको इंग्लिश में कह दिया है बस और कुछ नहीं है, वही जो गरजती चालीसा प्रचंड पचासा है उसको रोरिंग फोर्टीज कहा दिया है। तो ये भी याद रखिएगा इसका इंग्लिश नेम, क्योंकि इंग्लिश में ऐसे ही देके पूछ लिया कि रोरिंग फोर्टीज क्या होता है, तो क्या होता है 40 से 60 डिग्री के बीच में जो हवाएं चलती हैं, समुद्री हवाएं दक्षिणांश के मध्य, वही होता है उन, ये आर ए एस में पूछा था। अब देखिए दक्षिणी गोलार्ध में पवन के बाईं ओर और उत्तरी गोलार्ध में पवन के दाहिने ओर का विचलन का कारण क्या होता है, कोरियोलिस बल के कारण ही होता है। तो अगर आपसे पूछे कि दक्षिणी गोलार्ध में और उत्तरी गोलार्ध में पवन के दाहिनी ओर विचलन का कारण क्या होता है, तो कोरियोलिस बल के कारण होता है। I S 2010 में ये क्वेश्चन आया था, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा कंसेप्चुअल है यहाँ पर जो अगर, लेकिन ये जो कॉन्सेप्ट मैं बता रहा हूँ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके पेपर के लिए। यहाँ से जो पे, पेपर आएगा लगभग मैक्सिमम बच्चे यहाँ पर स्किप कर देते हैं, लेकिन आपको मैं जितना भी घटना चक्र का टॉपिक है सब कुछ पढ़ा रहा हूँ कि ताकि कोई भी आपका स्किप ना हो, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या होता है, मानसून जो पवनें वह पवनें होती हैं जिनकी दिशा ऋतु के अनुसार उलट जाती हैं। ये पवनें ग्रीष्म ऋतु में छः माह समुद्र से स्थल की ओर तथा शीत ऋतु में क्या होती हैं, छः माह स्थल से समुद्र की ओर चलती हैं। I S 2014 में यही क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट याद रखिएगा जितना भी कॉन्सेप्ट है, ठीक है। अब देखिए मानसून पवनें क्या होती हैं, इसी को हमने डायग्राम के फॉर्म में लिख दिया है। ऋतु के अनुसार दिशा परिवर्तन होता है इनका, मानसून पवनों का। ग्रीष्म ऋतु के छः माह में समुद्र से स्थल की ओर प्रवाह होता है, ठीक है, याद रखेंगे। ग्रीष्म ऋतु में छः माह में समुद्र से स्थल की ओर इनका प्रवाह होता है और शीत ऋतु में छः माह में स्थल से समुद्र की ओर इनका प्रवाह होता है मानसून पवनों का, ठीक है, ये याद रखेंगे। अब देखिए ये आपका चैप्टर क्या हुआ, प्रेशर से जितने भी क्वेश्चन बन रहे थे ये आपके प्रेशर से ही बन रहे थे जितने क्वेश्चन, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ख़त्म हो गया। अब नेक्स्ट चैप्टर आपका बादल है। बादल से ज़्यादा क्वेश्चन आपके पीसीएस में नहीं बने हैं, बादल से ज़्यादा क्वेश्चन आपके कहाँ पे बने हैं, आईएएस में बने हैं। तो बादल में थोड़ा सा मैं सिर्फ बता देना चाहता हूँ, यहाँ पर जो जो क्वेश्चन बने हैं, यहाँ देखिए बादल पहले उत्तराखंड पीसीएस में बने था कि बादल क्या होते हैं, तो बादल संघनन के परिणाम होते हैं बस, ठीक है, याद रखेंगे किसके, संघनन के परिणाम होते हैं, कंडेंसेशन के परिणाम होते हैं, ठीक है। कंडेंसेशन के द्वारा ही आपका बादल बनते हैं, क्लाउड्स बनते हैं। तो ये आपका कहीं कहीं बारह क्ला क्लाउड्स दिया रहता है, कहीं कहीं दस, लेकिन मेनली आपके पेपर में, आपके घटना चक्र में दस ही क्लाउड्स दिया गया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ भी हमने थोड़ा सा ले लिया है ताकि मतलब कम हर टॉपिक का थोड़ा सा डेफिनेशन, ताकि आपको थोड़ा सा अगर आप पढ़ें तो आपको याद, मतलब ज़्यादा मतलब इसको वो मत याद करने की कि मतलब हर चीज़ याद ही करिएगा, थोड़ा थोड़ा देख लीजिएगा। मैं बता दे रहा हूँ कितना थोड़ा देखना है, ठीक है। अब देखिए सीरस क्लाउड क्या होता है, पच्छाब बादल क्या होता है, जिसको सीरस क्लाउड कहते हैं। ये सर्वाधिक ऊंचाई पर, यही क्वेश्चन पूछा गया था, कहाँ पर पूछा गया था, लोअर पीसीएस 2009 में पूछा गया था कि सर्वाधिक ऊंचाई पर कौन से बादल होते हैं। तो सर्वाधिक ऊंचाई पर पच्छाब सीरस क्लाउड सर्वाधिक ऊंचाई पर होते हैं, प्रायः छितराए रूप में रेशम सदृश दिखते हैं, ठीक है। सीरस क्लाउड, ये देखिए सीरस क्लाउड आपको ये दिख रहा होगा, ये देखिए रेशम की तरह नहीं दिख रहा है ये, ठीक है। ऐसे बादल जब आप ऊपर देखें, मतलब अब आप अगर आज के बाद अगर बादल को देखेंगे तो आपका देखने का थोड़ा सा नज़रिया चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो सीरस क्लाउड क्या है, थोड़ा सा रेशम की तरह, ये देखिए आपको जैसे ये क्या नहीं होता, कॉटन नहीं होता, कॉटन की तरफ नहीं दिख रहे हैं, ये देखिए वही होता है, ठीक है। तो सीरस ये रेशम सदृश होते हैं बस, और ये छोटे छोटे हिमकणों द्वारा निर्मित होते हैं जिनसे होकर सूर्य की किरणें गुजरती हैं। परिणाम क्या होता है, चक्रवात के आग, आगमन के पूर्व आकाश में दिखना बस, ठीक है। ऐसे जैसे हमने लिखा है पूरे कहीं भी ढूंढ डालेंगे नहीं मिलेगा, क्योंकि इस टाइप के मतलब लिखना ताकि आपको याद हो जाए, ठीक है, इसीलिए थोड़ा सा इस टाइप से लिखा जाता है, पच्छाब बादल, सरस क्लाउड, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मैप भी आपके लिए लाया हूँ, ठीक है। तो प्लीज़ आप सब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक से आप सब सिर्फ यही इतना काम किया करिए, आपको जो भी आपको मतलब लगेगा हाँ इस सब्जेक्ट को हमको पढ़ना होगा, आप कमेंट बॉक्स में कर दीजिएगा, हम उसको ज़रूर आपको पढ़ा देंगे, ठीक है। सिर्फ आप सब क्या करिएगा, सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करिएगा, हमारा थोड़ा सा मोटिवेशन बना रहे बस। आपको कोई भी ऐसा सब्जेक्ट नहीं घटना चक्र का बचेगा जिसको हम डायग्राम के फॉर्म में आपको क्लियर नहीं करवा देंगे, ठीक है। अब देखिए पच्छाब स्तरीय बादल क्या होते हैं, सिरस स्टेटस क्लाउड, ये यहाँ पर कहीं पे सिरस स्टेटस क्लाउड, ये वाला देख रहा, ये वाला बादल, ठीक है, ये मुख्यतः अट्ठारह हज़ार फीट का से अधिक ऊंचाई पर होते हैं। इनके आने पर सूर्य और चंद्रमा के चारों ओर प्रभामंडल का निर्माण होता है, चक्रवात आने का सूचक होता है, बस, ठीक है। तो यही अट्ठारह हज़ार वाला ये याद रखिएगा, यहाँ पर यही सबसे ज़्यादा ऊंचाई पर कौन होता है, ये। अब जो भी है वो यहाँ से क्वेश्चन बहुत ही कम पूछा गया है। पच्छाब कपासी बादल क्या होते हैं? सफ़ेद छोटे छोटे गोलाकार या लहरनुमा आकृति में आच्छादित बादल होते हैं, वही सिरस क्यूमुलस क्लाउड होते हैं, ठीक है। उच्च स्तरीय बादल क्या होता है? अल्टो क्यूमुलस क्लाउड क्या होता है? आकाश में लगातार रूप में फैले नीचे अथवा भूरे रंग के बादल के होते हैं जो लगातार वर्षा का संकेत देते हैं, वर्षा भी कहते हैं, ठीक है। ये ये यहाँ पर क्या पूछा था? Alto cumulus cloud, alto cumulus cloud ये है, देखिए ये भूरे रंग के थोड़ा सा बादल नहीं, जब आपका पानी बरसने वाला रहता है तो ऐसे बादल नहीं बन जाते हैं पूरी तरह भूरे टाइप के, ठीक है। और ये निम्बस क्लाउड देखिए इस टाइप के बादल, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर देखते हैं स्टेटस क्लाउड क्या, स्तरीय बादल प्रायः कोहरे के समान होते हैं, धरातल पर सटे नहीं होते हैं, ये दो विपरीत स्वभाव वाली हवाओं के मिलने से ये बनते हैं, ठीक है, तो ये याद रखेंगे। अब देखिए स्तरीय क्लाउड, स्ट्रेटोक्यूमुलस क्लाउड क्या होता है? ये क्या होता है? हल्के भूरे रंग के होते हैं, बड़े गोलाकार होते हैं, चकत्तों के रूप में होते हैं। कपासी बादल क्यूमुलस क्लाउड क्या होता है? अधिक घने और विस्तृत प्रायः लंबाकार होते हैं, ऊपरी भाग गुंबदाकार होता है, गोभी के फूल के समान होता है। पूछ सकता है कि कौन सा गोभी के फूल के समान होता है, जो कपासी बादल होते हैं यही, ठीक है। प्रायः मौसम साफ होता है, तीव्र वर्षा हो। झारखंड पीसीएस में यही क्वेश्चन आ गया था 2003 में कि किस में तीव्र वर्षा होती है, तो ये किसमें, कपासी बादल में तीव्र वर्षा होती है। वर्षा स्तरीय बादल क्या है? निम्बो स्टेटस क्लाउड क्या होता है? धरातल से अधिक नज़दीक होते हैं, काले रंग के होते हैं, सघनता के कारण अंधकार छाना, अत्यधिक वर्षा, ठीक है। तो निम्बो स्टेटस क्लाउड देखे हैं कहीं दिया गया निम्बो स्टेटस क्लाउड, ये देखिए काले रंग के बादल हैं ये, अधिक वर्षा, जैसे जब आप देखते होंगे अभी मौसम चल रहा है किसका, बारिश का, देखते होंगे काले रंग के एकदम बारिश छा, मतलब बादल छा जाता, तो वही निम्बो, ठीक है। तो निम्बो से याद करिएगा बूंद बूंद गिरता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये तो हो गया नौवें नंबर कपासी वर्षा बादल क्यूमुलोनिम्बस अत्यधिक विस्तृत और गहरे बादल, ओला तड़ित झंडा अधिक संभावना होती है तीव्र वर्षा, मतलब सभी वर्षा वर्षा यही सब करते हैं, ठीक है, मतलब सभी को, लेकिन वैज्ञानिकों को ना इसको दस पार्ट में डिवाइड कर दिया है, ठीक है, लेकिन सबका काम वही है, ठीक है।
उच्च कपासी बादल अल्टो क्युमुलस क्लाउड हो, यह पश्चाभी कपास बादलों की भांति कम ऊंचाई पर पाए जाते हैं, ठीक। उच्च कपासी बादल अल्टो क्युमुलस क्लाउड, सिर्फ इसमें इतना याद रखिएगा, उच्च कपासी बादल कम ऊंचाई पर पाए जाते हैं। अब देखिए यहाँ पर मेघाच्छादित, अब देखिए ये याद रखिए। अब देखिए यहाँ पर क्या होता है, जो हमने दस बताया है इस दस को पूरी तरह मत याद करिएगा, ये नहीं कि आप इसको पूरा रटने बैठ जाएं, ठीक है, ये मत याद करिएगा। सिर्फ एक दो पॉइंट जैसे पच्छाब में ये सबसे ऊंचाई पर होते हैं या अट्ठारह हज़ार फीट के होते हैं, ठीक है। तो इतना मतलब, मतलब मैं खुद ही कह रहा हूँ कि ज़्यादा मतलब इस पर दिमाग मत लगाइएगा, सिर्फ मैंने यहाँ पर लिख दिया ताकि आपको ना लगे कि ये आपका नोट्स ये अधूरा है, ठीक है, पूरा मैं नोट्स देना चाहता हूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, मेघाच्छादित रात में ओस की बूंदें नहीं बनती हैं। अब क्या होता है, क्या कहलाता है कि मेघाच्छादित जो रात होते हैं उसमें ओस की बूंदें नहीं बनती हैं। पहले ये याद रखिएगा, ओस की बूंदें बनने के लिए आवश्यक क्या-क्या होती है। अगर ओस की बूंदें कहीं बन रही हैं तो उसको स्वच्छ आकाश चाहिए, शांत हवा चाहिए, उच्च सफ़ेद आर्द्रता चाहिए, उच्च सापेक्ष आर्द्रता चाहिए, मतलब आर्द्रता भी चाहिए, रिलेटिव Humidity जिसको कहते हैं उसको चाहिए, ठंडी और लंबी रातें भी चाहिए। तो ओस बनने के लिए ये सब चीज़ें ज़रूरी होती है। दो हज़ार उन्नीस में यही क्वेश्चन आया है कि क्यों नहीं बनती मेघाच्छादित रात में ओस की बूंदें क्यों नहीं बनती, क्योंकि स्वच्छ आकाश नहीं मिलता, शांत हवा, आर्द्रता और ठंडी व लंबी। अब देखिए मेघाच्छादित हम पिछले ही वीडियो में बताए थे, जब आपका आपके वायुमंडल में मेघ होंगे, बादल होंगे जिसमें मेघाच्छादित होंगे, वहाँ पर आपको ओस की बूंदें नहीं बनती मिलेंगी। क्यों? क्योंकि जो आपका हवाएं होती हैं वो ऊपर नहीं जा पाती, वहीं पर वो गर्म होती रहती हैं। जहाँ गर्म होगा वहाँ पर ओस कैसे बनेगा, ठीक है। तो मेघाच्छादित रातों में जब पूरी गर्मी होती है उसीलिए ओस, क्योंकि क्या होता है हमेशा ओस बनने के लिए ठंडी चाहिए, ठीक है। ठंडा थोड़ा सा जो आपका ये है एटमॉस्फेयर है, थोड़ा सा ठंड होना चाहिए, ठीक है। तो याद रखिएगा जब मेघाच्छादित होगा तो वो जो अभी हमने क्या बताया था, जो दीर्घ वो सूर्य से आती हैं लघु तरंगे, वो दीर्घ तरंगों के रूप में ऊपर जाती हैं, बाहर चली जाती हैं हमारे एटमॉस्फेयर से, ठीक है। और ये जो नीचे आती हैं सूर्य की किरणें वो लघु तरंगे होती हैं। तो लघु तरंगे जब आती हैं तो वो दीर्घ तरंगे के रूप में जब जाती हैं तो मौसम जब साफ रहता है तो वो चली जाती हैं, लेकिन अगर बादल होंगे वो तो नहीं जाएंगे। तो ये याद रखिएगा वो नहीं जा पाती हैं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा ठंडी व लंबी रातें होनी चाहिए, आर्द्रता भी होनी चाहिए, शांत हवा चाहिए, स्वच्छ आकाश चाहिए मेघाच्छादित रातों में, ठीक है।
अब देखिए नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए सबसे इम्पोर्टेंट क्या है, स्थानीय पवन, ठीक है, इसको तो ज़रूर आप देखिएगा यहाँ पर कौन कौन सी स्थानीय पवन है, ठीक है। तो पहले ये देखते हैं सिराको, जिसको रुधिर वर्षा कहते हैं, मतलब इससे रुधिर वर्षा होती है, सहारा मरुस्थल में चलती हैं ये, और कहाँ चलती हैं, इटली में चलती। अब रुधिर वर्षा क्यों कहते हैं, ये देखिए सिराको अगर हम यहाँ पर देखते हैं, ये देखिए सिराको है, ये यहाँ पर सिराको, यहाँ से जो आपका सहारा मरुस्थल है, यहाँ से जब ऊपर चलती हैं तो ये जो धूल कण होती हैं ये लेकर जाती हैं, और ये जो भूमध्य ये, ये सागर है, ये भूमध्य सागर नहीं है, इसी भूमध्य सागर से ये प्रेस वो जलवाष्प ग्रहण कर लेती हैं। अब जब इस भूमध्य सागर से जलवाष्प ग्रहण करती हैं तो ये इटली का जो एरिया है यहाँ पर बारिश करती हैं, जलवाष्प ग्रहण करने के बाद बारिश करती हैं। तो वो जो यहाँ से रेत जो होता है, रेड कलर का जो रेत होता है, वही जो रेत आपका इटली में जो बारिश होती है वो रेत रेड होता है, तो उसी को रुधिर वर्षा कहते हैं, ठीक है। और इसका दूसरा कॉन्सेप्ट नहीं है, जैसे यहाँ से आपका रेत ले लिया और यहाँ से पानी ले लिया तो ले जाके इटली में बारिश कर दिया, तो वही जो बारिश हो रही है रेत जैसा ही बारिश होगा क्योंकि रेत ही लिए थे, तो ठीक है, तो वो रुधिर वर्षा कहलाती है, ठीक है। तो और इसमें कोई वो नहीं है, रुधिर वर्षा यही कॉन्सेप्ट है, ठीक है ना, और खून वाला वर्षा नहीं है, ठीक है। तो ये कहाँ है, सहारा मरुस्थल में और इटली में सिराको, ठीक है। तो याद रखेंगे सिराको पवन कहाँ बहती है, सिराको पवन सहारा मरुस्थल में और इटली में बहती है। तो रुधिर वर्षा इटली में करती है, सहारा मरुस्थल में नहीं, यहाँ तो रेत लेती है, ठीक है। चिनूक कहाँ, तो चिनूक रॉकी पर्वत यूएसए में, ठीक है। इसको हिमभक्षी पवन भी कहते हैं, ठीक है, क्योंकि क्यों ये तो गर्म होती है, जो आपका बर्फ़ होता है उसको पिघला देती है ये हवा, और वहाँ पर खेती करने योग्य बना देती है, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ चिनूक है, यहाँ पर जो बर्फ़ रहती है इसको पिघलाती है और खेती योग्य बना देती है। तो चिनूक एक हिसाब से एक अच्छी पवन मानी जाती है, ठीक है। अगर ये नहीं रहे तो बर्फ़ ही पड़ा रहे। फॉन क्या होता है, फॉन पर्वत, याद रखिएगा स्विट्जरलैंड के एरिया में ज़्यादा है ये चलती है। तो फॉन क्या है, ये देखिए फॉन ये है। तो फॉन कहाँ है, आल्पस पर्वत पर ये चलती है फॉन, ठीक है, याद रखेंगे fawn. Brick fielder, brick fielder Australia में है। तो फील्डर कहाँ के अच्छे होते हैं, ऑस्ट्रेलिया के अच्छे होते हैं, ऐसे याद रखिएगा। फील्डर कहाँ के अच्छे होते हैं, ऑस्ट्रेलिया के। तो यहाँ पर देखते हैं ब्रिक फील्डर। नॉर्वेस्टर कहाँ के, ये न्यूजीलैंड के हैं, और ब्रिक फील्डर ऑस्ट्रेलिया के। बिली पिली कहाँ के हैं, तो ये भी ऑस्ट्रेलिया के हैं। अब यहाँ पर देखते हैं सिमूम कहाँ का, तो अरब रेगिस्तान में, सिमूम अरब रेगिस्तान का, ये देखिए सिमूम ये आपका अरब रेगिस्तान है, जहाँ पर आपका सऊदी अरब, यूएई ये सब है, वहाँ पर चलती है ये सिमूम, ठीक है। तो अरब रेगिस्तान में सिमूम चलती है। ये देखिए, अब देखिए ब्रिक फील्डर हमने कहाँ बताया, ऑस्ट्रेलिया बताया। फॉन कहाँ बताया, आल्पस पर्वत, मेनली स्विट्जरलैंड, ठीक है।
चिनूक रॉकी पर्वत बताया, सिराको सहारा मरुस्थल बताया। अब देखिए ब्लैक रोलर, ब्लैक रोलर कहाँ बताया? तो उत्तरी अमेरिका मैदान में, ठीक है। तो ब्लैक रोलर कहाँ चलता है? उत्तरी अमेरिका, यहाँ पर दिया गया है कि नहीं? नहीं, उत्तरी अमेरिका मैदान ये वाला मैदानी एरिया है, तो यहीं पर ब्लैक रोलर चलता है, ठीक है। अब देखिए सेंटा एना, तो दक्षिण कैलिफोर्निया में सेंटा एना चलता है, सेंटा एना दिया होगा, हाँ संता आना, यही सेंटा आना या संता आना याद रखिएगा। सेंटा एना कहाँ पर है? दक्षिण, ये कैलिफोर्निया का इलाका है, यहीं पर आपका सेंटा एना चलता है, तो ठीक है। तो कैलिफोर्निया, दक्षिण कैलिफोर्निया में सेंटा आना, वहाँ पर उत्तर कैलिफोर्निया या न्यूयॉर्क साइड कहीं भी दे सकता है, लेकिन आप दक्षिण कैलिफोर्निया लगाइएगा सेंटा आना। समून ईरान में चलता है, याद रखेंगे समून ईरान में। ये देखिए सिमूम अलग है, समून अलग है, तो सिरम कहाँ पर? वो ईरान में चलता है, ये वाला एरिया, ठीक है, ईरान हो गया, समून ईरान में, ठीक है, तो ईरान याद रखिएगा। अब देखिए लू, लू कहाँ पर चलता है? भारत में चलता है, ठीक है, ठीक है, ये भारत हो गया, लू तो पता होगा आपके भारत में चलता है। पोनेंटी कहाँ चलता है? उत्तर पश्चिम भूमध्य सागर में चलता है, पोनेंटी उत्तर पश्चिमी भूमध्य सागर में। वर्ग कहाँ चलता है? दक्षिण अफ्रीका में। वर्ग कहाँ? दक्षिण अफ्रीका में। तो वर्ग ये देखिए वर्ग लिखा है, वर्ग दक्षिण अफ्रीका में चलता है, ठीक है। वर्ग कहाँ? दक्षिण अफ्रीका में। अब देखिए गिबली कहाँ? तो लीबिया में, ठीक है। गिबली कहाँ है? लीबिया, आपका यहाँ पर लीबिया है, अफ्रीका में ऊपर वाले स्थान पे ये लीबिया में गिबली चलता है, ठीक है। खमसिन इजिप्ट मिस्र में, तो लीबिया में क्या है वहीं मतलब इजिप्ट और वहीं पर वो दोनों ही एरिया है आपका। कहाँ गया? यहाँ पर, यहाँ पर आपका खमसिन चलता है, यहाँ पर आपका गिबली चलता है। तो खमसिन अगर मैं पूछूं कहाँ पर, तो खमसिन आप बताएंगे इजिप्ट मिस्र में चलता है। अगर आपका ये बताता पूछूं कि ये गिबली कहाँ चलता है, तो लीबिया में चलता है गिबली, ठीक है, लीबिया में गिबली, तो गिबली लीबिया में, खमसिन आपका इजिप्ट में। लेस्ट कहाँ चलता है, तो लेस्ट आपका मडीरा कनारी द्वीप में चलता है, ठीक है। लेस्ट कहाँ चलता है? मडीरा कनारी द्वीप में चलता है। चिली कहाँ चलता है? ट्यूनीसिया। तो चिली, चिली पवन कहाँ चलती है? तो ट्यूनीसिया में, तो ट्यूनीसिया भी यहीं पर है, लीबिया के पास ही ट्यूनीसिया भी है, ठीक है। तो ये ट्यूनीसिया में चलता है। कोइम बैंक जावा इंडोनेशिया में चलता है, ठीक है। कोइम बैंक कहाँ चलता है? जावा इंडोनेशिया में। यहाँ पर दिया गया है कि नहीं कोइम बैंक? नहीं, तो ये आपका जावा यहाँ पर है, यहीं पर कोइम बैंक चलता है, कोइम बैंक चलता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर सामल कहाँ चलता है? सामल इराक में चलता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सामल कहाँ पर है? इराक में। यहाँ पर इराक में सामल चलता है। दोनों दो चीज़ें याद रखिएगा, ठीक है। सामल अभी हम बताए और सिमून बताए। समून, समून कहाँ चलता है? ईरान में चलता है। और ये सामल कहाँ चलता है? इराक में चलता है। तो ईरान कहाँ पर है? तो ये आपका ये पाकिस्तान के इधर जो एरिया पड़ता है तो ये ईरान है। तो यहाँ पर समून चलता है, समून। और जो ये इस साइड का एरिया है ये मतलब मतलब और आगे चलने पर पूर्व मतलब पश्चिम के साइड, तो ये इराक पड़ता है। तो ठीक है, इराक। तो ये यहाँ पर क्या चलता है? सामल चलता है, सामन, ठीक है, सामल। तो सामल कहाँ चलता है? इराक में चलता है, ठीक है। अब देखिए नॉर्वेस्टर कहाँ चलता है? तो न्यूजीलैंड में चलता है। तो नॉर्वेस्टर कहाँ चलता है? न्यूजीलैंड में चलता है। अपोला कहाँ चलता है? तो अपोला फ्रांस में चलता है। अयाला, अयाला, ठीक है, अयाला, अयाला कहाँ चलता है? फ्रांस में चलता है। सोलोनो कहाँ चलता है? सोलानो दक्षिण पूर्वी स्पेन में चलता है। सुखोई कहाँ चलता है? रूस और कजाकिस्तान। सुखोई विमान आप सुने होंगे, सुखोई, ठीक है, तो उसी से बना है। तो रूस और कजाकिस्तान के एरिया में चलता है सुखो, ठीक है। तो सुखो ऐसे याद कर लीजिएगा, सुखोई विमान सुखो से, ठीक है। सोलोनो दक्षिण पूर्वी स्पेन में, ठीक है। अब चलते हैं यहाँ पर मैप में हम थोड़ा सा जो जो इम्पोर्टेंट पौने हैं, गर्म पौने, उनको हम थोड़ा सा देख लेते हैं, ठीक है। तो सिराको अभी हम कहाँ बताए थे, थोड़ा थोड़ा आपका रिवीजन भी हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा देख, ताकि तो आप स्पीड बढ़ा के बढ़ा सकते हैं, मतलब। और ये लाइव क्लास नहीं है, अगर आपको रिवीजन ना करना हो तो आगे भी देख सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा अगर रिवीजन कर लेंगे तो याद हो जाएगा। अब देखिए अगर हम यहाँ पर देखते हैं, थोड़ा सा ये पतला करते हैं ताकि आ जाए सब पूरा, ठीक। ये फोर थ्री नंबर पर हाँ चलते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है, ये यहाँ पर कौन सा अभी हम बताए थे, तो सिराको। यहाँ पर क्या बताए थे? सिराको हम बताए थे। सिराको हम कहाँ बताए थे? सहारा मरुस्थल तथा इटली में सिराको बताए थे। चिनूक कहाँ हम बताए थे? चिनूक कहाँ बताए थे हम? चिनूक हम ये रॉकी पर्वत का एरिया है, यहाँ पर हमने चिनूक बताया था, ठीक है। रॉकी पर्वत के एरिया में हमने चिनूक बताया था, सिराको यहाँ बताया था। फॉन कहाँ बताया था? आल्पस पर्वत स्विट्जरलैंड, ठीक है। तो यहाँ पर हम फॉन बताए थे, आल्पस पर्वत स्विट्जरलैंड बताए थे, ठीक है। इसके बाद आपको ब्रिक फील्डर बताए थे। ब्रिक फील्डर कहाँ बताए थे? ऑस्ट्रेलिया में हम बताए थे ब्रिक फील्डर, ठीक है, ब्रिक फील्डर, ब्रिक फील्डर बताए थे ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। तो याद रखेंगे ब्रिक फील्डर कहाँ बताए थे? ऑस्ट्रेलिया में बताए थे। सिमूम कहाँ बताए थे? तो यहाँ पर अरब रेगिस्तान में सिमूम बताए थे, ठीक है। सिमूम अगर पूछे कोई कहाँ पर यह हवा चलती है, गर्म हवा, सिमूम अरब रेगिस्तान में। ब्लैक रोलर कहाँ बताए थे? तो ब्लैक रोलर ये उत्तरी अमेरिका का मैदान है, ठीक है। तो ब्लैक रोलर, ठीक है, रोलर, ठीक है। तो ये उत्तरी अमेरिका मतलब चाहे कनाडा की बात करें चाहे यूएसए के, इसी में चलती है ब्लैक रोलर, ठीक है। तो ब्लैक रोलर उत्तरी अमेरिका में। गिबली कहाँ पड़ता है? तो गिबली आपका यहाँ पर लीबिया में, तो यहाँ पर गिबली पड़ता है। तो गिबली कहाँ चलती है? यहीं चलती है। खमसिन कहाँ चलती है? तो इजिप्ट में खमसिन चलती है। तो खमसिन अगर पूछा जाए कहाँ चलती है? इजिप्ट में खमसिन चलती है। लेस्ट कहाँ जाता है? तो मडीरा, ये मडीरा द्वीप यहाँ पर है, कनारी ये द्वीप यहीं पर है, तो यहीं पर क्या है, लेस्ट चलती है, ठीक है, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। काइम बैंक कहाँ चलती है, तो जावा का एरिया यहाँ पड़ता है, तो काइम बैंक, ठीक है, काइम बैंक ये आपका हवा कहाँ चलती है, जावा इंडोनेशिया में काइम बैंक। सामल कहाँ चलता है, तो इराक में चलता है, ठीक है, तो इराक में, ठीक है, इराक में सामल चलता है, ठीक है, सामल, ठीक है। तो इराक में क्या चलता है, सामल। अब ईरान में क्या चलता है, सामल तो इराक में चलता है, सामल इराक में लिख देता हूँ, इराक में, ठीक है। और ईरान में चल क्या चलता है, तो ईरान में याद रखिएगा, ईरान में क्या है, सामून चलता है, ठीक है, समून, समून ईरान में चलता है, ठीक है, समून ईरान में चलता है। और सामल कहाँ चलता है, तो इराक में चलता है। ये दोनों याद रखिएगा। सामल अगर पूछे तो इराक में चलता है, इराक सीरिया वो, वो वाला एरिया में। और अगर समून पूछे तो ईरान में चलता है, ठीक है, समून ईरान में चलता है, ठीक है, ये दोनों याद रखेंगे। अब देखते हैं, और लू, लू कौन कहाँ चलता है, लू भारत में। और हमने क्या पढ़ा था, अयाला पढ़ा था। अयाला कहाँ चलता है, तो फ्रांस में अयाला चलता है, अयाला, अयाला कहाँ चलता है, फ्रांस में चलता है, याद रखिएगा। और क्या, पोनेंटी कहाँ चलता है, ये बताए थे पोनेंटी की नहीं, तो पोनेंटी कहाँ चलता है, उत्तर पश्चिम भूमध्य सागर में चलता है। बर्ग कहाँ चलता है, तो वर्ग कहाँ चलता है, दक्षिण अफ्रीका में चलता है। तो इतना याद रखेंगे, इससे ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। नॉर्वेस्टर कहाँ पढ़े थे, तो नॉर्वेस्टर यहाँ न्यूजीलैंड में, न्यूजीलैंड में नॉर्वेस्टर पढ़े थे, ठीक है। तो इतना ये याद रखेंगे, ठीक है, बस इससे ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा, आपको यही इतना याद रखना है। अब ठंडी हवाएं देखते हैं, प्रमुख ठंडी हवाएं कौन-कौन सी होती हैं, ठीक है। अब देखिए नॉर्दर्न, ठीक है, तो ठंडी और गर्म हवाएं दोनों में याद रखेंगे, क्योंकि पूछ सकता है कि कौन सी हवाएं ठंडी है, कौन सी हवाएं गर्म है। नॉर्दर्न कहाँ चलती है, तो नॉर्दर्न संयुक्त राज्य अमेरिका में चलती है नॉर्दर्न, ठीक है। तो ये यहाँ पर संयुक्त राज्य अमेरिका, यहाँ पर नॉर्दर्न चलती है। नॉर्टी कहाँ चलती है, मैक्सिको संयुक्त राज्य अमेरिका में नॉर्टी। बिली वाव कहाँ चलता है, अलास्का में चलता है, अलास्का के ये एरिया, यहीं पर बिली वाव चलता है। पैम्पारो कहाँ चलता है, अर्जेंटीना में चलता है। पाप क्या है, पा पागायो, पापागायो मैक्सिको में चलता है, पापागायो मैक्सिको में हवाएं चलती हैं। पुरगा कहाँ चलता है, पुरगा टुंड्रा प्रदेश रूस में चलता है पुरगा, ठीक है। तो टुंड्रा प्रदेश एकदम इधर वाला एरिया यहाँ पर, तो यहाँ पर पुरगा चलता है, क्या चलता है, पुरगा चलता है, ठीक है। और कौन सा है, बाइज कहाँ चलता है, पूर्वी फ्रांस और स्विट्जरलैंड में बाइज हवा, ठीक है। ऐसे ही आपका ऑप्शन ऐसे देगा, तीन तीन देश यहाँ, तीन पवन यहाँ देगा और तीन चार मतलब तीन चार ये पवन यहाँ दे देगा, चार यहाँ पर देश दे देगा, आपको मिलाना पड़ेगा। पेपर में ऐसे ही आता है ये क्वेश्चन, ठीक है। आप पेपर उठा के देखिए, घटना चक्र उठा के देखिए, ऐसे ही क्वेश्चन पूछा गया है पेपर में, ठीक है, कि बाइज कहाँ है, पुरगा कहाँ, पापा गयो कहाँ है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर पवन और स्थान, मिस्टल कहाँ पर है, तो मिस्टल स्पेन और फ्रांस में। मिस्टल बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा ही पूछा जाता है मिस्टल। मिस्टल तो मिस्टल स्पेन पूछे या फ्रांस पूछे, ऑप्शन में दिया रहे दोनों ही लगा दीजिएगा, ठीक है। चाहे स्पेन दिया रहे तो स्पेन लगाइएगा, फ्रांस पूछे स्पेन फ्रांस रहे तो फ्रांस लगाइएगा। बुरान कहाँ पे चलता है, तो रूस में चलता है। बोरा कहाँ चलता है, एड्रियाटिक तट पर, इटली जहाँ है वहीं पर एड्रियाटिक तट है, वहीं पर बोरा हवाएं चलती हैं, ठीक है। बोरा हवाएं इटली एड्रियाटिक तट पर चलती हैं। हबूब कहाँ चलता है, तो हबूब सूडान में चलता है। हबूब कहाँ चलता है, सूडान में हबूब चलता है। सीस्तान कहाँ चलता है, पूर्वी ईरान में क्या है, सीस्तान चलता है। ट्रेमोंटेन कहाँ चलता है, इटली का पश्चिमी तट कोर्सिका, ठीक है। ट्रोमोंटेन इटली का पश्चिमी तट कोर्सिका है, यहीं पर चलता है ट्रोम्पटेन, ठीक है। लेवेंटर, लेवेंटर स्पेन में चलता है, ठीक है। तो लेवेंटर कहाँ चलता है, स्पेन में। देखिए हम यहाँ पर कोई भी पवन आपको नहीं, देखिए जितना पवन हमने बताया है इतना पवन इससे ज़्यादा आपको कोई भी क्वेश्चन में नहीं आया है, ना आज तक आया है ना कभी आएगा, इससे ज़्यादा क्या पूछेगा, ठीक है। इसीलिए हमने सब कुछ यहाँ पे ले लिया गया है, ले लिया है, ठीक है। इसीलिए कहता हूँ जो हमारा ये Pdf होता है, इस Pdf को जब पेपर दे के आइएगा आप ज़रूर मिलाइएगा, ठीक है। कोई ऐसा नहीं कहेगा, लेकिन मैं हमेशा कहता हूँ पेपर दे के आइएगा, इस Pdf से ज़रूर मिलाइएगा कि पेपर में आया हुआ है कि नहीं आया हुआ है, क्योंकि जब मैं सब कुछ ले लेता हूँ तो कहाँ से देगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं, फिर मैं थोड़ा सा यहाँ पर आपको रिवीजन करवाता हूँ, ठीक है, ठंडी हवाओं का, ताकि याद हो जाए। ठंडी हवाओं में अब देखते हैं यहाँ पर अगर हम नॉर्दर्न की बात करें तो नॉर्दर्न कहाँ पड़ता है, नॉर्दर्न संयुक्त राज्य अमेरिका में। तो नॉर्दर्न अगर हम पूछते हैं तो संयुक्त राज्य अमेरिका में नॉर्दर्न हवाएं, ठंडी हवाएं हैं, ये पर है। नॉर्टी कहाँ है, तो नॉर्टी, नॉर्टी और नॉर्टी जो है ये यूएसए और क्या है कहाँ पर, मैक्सिको में, ठीक। तो मैक्सिको और यूएसए में नॉर्टी बहता है। बिली बाव कहाँ बहता है, तो अलास्का में। अलास्का में कहाँ क्या बहता है, बिली बाव बढ़ता है, ठीक है। अलास्का में बिली बाव, ठीक है, ये लिख देता हूँ मैं, अलास्का ही लिख रहा हूँ, बिली बाव। तो बिली बाव कहाँ है, अलास्का में है। पैम्पारो कहाँ है, तो अर्जेंटीना में है। तो अर्जेंटीना में सॉरी पैम्पारो, ठीक है, क्या है, पैम्पारो। पैम्पारो हवा कहाँ चलती है, ठंडी हवा है अर्जेंटीना में। पापा गयो, तो पापा गयो मैक्सिको में, पापा गायो, ठीक है, पापा गायो ये कहाँ पर, मैक्सिको में। पुरगा कहाँ बढ़ता है, तो पुरगा यहाँ लिखे थे टुंड्रा प्रदेश में, ठीक है। तो टुंड्रा प्रदेश में पुरगा याद रखेंगे, ठीक है। तो पुरगा कहाँ पर, टुंड्रा प्रदेश में। बाइज हम कहाँ पढ़े थे, बाइज हम पूर्वी फ्रांस और स्विट्जरलैंड में पढ़े थे। तो बाइज हम कहाँ पढ़े थे, यहीं लिख देते हैं स्विट्जरलैंड।
स्विट्जरलैंड और फ्रांस में, ठीक है, ये याद रखिएगा, फ्रांस और स्विट्जरलैंड में, पूर्वी फ्रांस और स्विट्जरलैंड में बाइज पढ़े थे, बाइज, ठीक है। मिस्ट्रल सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है फ्रांस और स्पेन में, ठीक है। मिस्ट्रल, मिस्ट्रल यहाँ फ्रांस, ये क्या पढ़े थे, ये आपका बाइज पढ़े थे, यहाँ बाइज लिख दीजिए, बाईस, ठीक है, बाईस स्विट्जरलैंड फ्रांस में। मिस्ट्रल कहाँ पढ़े थे, स्विट्जरलैंड फ्रांस में मिस्ट्रल, वो स्विट्जर वो फ्रांस, स्पेन और फ्रांस में क्या मिस्ट्रल पढ़े थे, स्पेन और फ्रांस में मिस्ट्रल पढ़े थे। बुरान कहाँ पढ़े थे, रूस में क्या पढ़े थे, बुरान पढ़े थे, याद रखेंगे रूस में बुरान। बोरा कहाँ पढ़े थे, तो बोरा अब हम पढ़े थे एड्रियाटिक तट पर, एड्रियाटिक तट पर हम बोरा पढ़े थे, एड्रियाटिक तट पर हम बोरा पढ़े थे। एड्रियाटिक तट कहाँ है, यहाँ पर है, ये बोरा पढ़े थे, ठीक है, यहाँ बोरा लिख देते हैं, ठीक है, एड्रियाटिक तट ये इटली के पास, ठीक है। और हबूब कहाँ पढ़े थे, हबूब हम सूडान में, तो सूडान में हम क्या पढ़े थे, हबूब, ठीक है, हबूब यहाँ लिखे थे हबूब कि नहीं, हबूब सूडान है, हाँ लिखे थे, ठीक है। हबूब कहाँ पढ़े थे, सूडान में पढ़े थे हबूब। सिस्तान कहाँ पढ़े थे, पूर्वी ईरान में सिस्तान पढ़े थे, तो ईरान पूर्वी ईरान है, यहाँ सिस्तान, सिस्तान ये ठंडी हवाएं हैं, एक गर्म हवाएं भी हम ईरान में पढ़े थे। समूम, ठीक है, समून हम कहाँ पढ़े थे, ईरान में। हम ईरान वाला इसलिए बता रहे हैं तो ईरान अभी बहुत ज़्यादा सुर्खियों में है, ठीक है, अपने राजनीतिक उससे डिफेंस ये सब के लिए, ठीक है। तो इसीलिए मैं ईरान को थोड़ा सा हाईलाइट कर रहा हूँ कि ईरान को, ताकि आपको याद रहे। हो सकता है ऐसे जो देश सुर्खियों में रहते हैं वहाँ से दे देता है कि यहाँ पर कौन सी हवाएं चलती हैं, कौन सी वो होता है, ठीक है, तो इसीलिए, ठीक है। तो ये आप सिस्तान याद रखिएगा, सिस्तान कहाँ, पूर्वी ईरान में, ठीक है। ट्रोमेंटेन ये कहाँ, इटली का पश्चिमी तट उत्तरी कोर्सिका में पड़ता है। तो कोर्सिका कहाँ है, इसी भूमध्य सागर में एक द्वीप है, वहीं पर ट्रोमेंटेन, ठीक है, याद रखिएगा ट्रोमेंटोन, ठीक है। ट्रोमेंटोन कहाँ पड़ता है, ट्रोमेंटेन ये इटली का पश्चिमी तट और कोर्सिका में ट्रोमेंटोन हवाएं पड़ती है, ठीक है, मतलब हवाएं चलती हैं, ठीक है। और लेवेंटर स्पेन में चलता है, ठीक है, स्पेन में लेवेंटर चलता है, ये याद रखेंगे। अब देखते हैं यहाँ पर तो हो गया। अब देखिए कुछ स्थल समीर व समुद्री समीर के बारे में हम देखते हैं थोड़ी, इसमें भी, इससे भी कई बार क्वेश्चन आज गए हैं, ठीक है। स्थल समीर और समुद्री समीर क्या होते हैं, देखिए मान लीजिए आपका ये समुद्र है, ठीक है, ये समुद्र है और ये क्या है आपका स्थल है, ठीक है, ये स्थल है। अब देखिए आप देखे होंगे दिन का समय अगर रहता है, हमेशा मैं अभी आपको जैसे ही क्लास स्टार्ट किया था आपको क्या बताया था, एक होता है हाई प्रेशर, एक होता है लो प्रेशर। हमेशा जो हवाएं होती हैं हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ चलती हैं। अब यही कॉन्सेप्ट यहाँ भी लगेगा। जब दिन का समय होता है, दिन का समय जब होता है तो आप ये बताइए कि जब ये समुद्र ज़्यादा सॉरी, समुद्र ज़्यादा गर्म होगा या ये ज़मीन ज़्यादा, मतलब ज़मीन मान लीजिए यहाँ पर ये ये मुंबई एरिया है, मुंबई का एरिया है और ये यहाँ पर समुद्र है, मुंबई का एक समुद्र एरिया है और ये मुंबई का ज़मीनी एरिया है, ठीक है। तो ज़्यादा पहले ये अगर दिन के समय में बात करूँ कि ज़्यादा ये गर्म होगा कि ज़्यादा ये जो समुद्र का जो बीच है वो ज़्यादा गर्म होगा, मतलब समुद्र का जो एरिया है, तो बताइए कौन ज़्यादा गर्म होगा? तो कौन ज़्यादा गर्म होगा? ये जो आपका धरातलीय एरिया है वो ज़्यादा गर्म होगा। जब ज़्यादा ये गर्म हो जाएगा, ठीक है, धरातल वाला पार्ट जब ज़्यादा गर्म हो जाएगा तो क्या होगा? हम हमेशा ये बताए हैं जो ज़्यादा गर्म होगा वहाँ पर प्रेशर उतना कम होगा, ठीक है। अगर टेम्परेचर बढ़ा वहाँ का तो प्रेशर अपने आप कम हो गया, तब यहाँ पर क्या हो गया? प्रेशर कम हो गया। जब प्रेशर कम हो गया तो ये समुद्र से जो हवाएं होंगी यहाँ पर, क्योंकि उतना तो गर्म ये भी हुआ है लेकिन उतना नहीं गर्म हो पाया है जितना गर्म ये हुआ है, क्योंकि हमेशा याद रखेंगे जो ठोस वस्तुएं होती हैं, जैसे आप लोहे को और पानी को देखेंगे, जो जल्दी गर्म कौन होगा? ये लोहा जल्दी गर्म हो जाएगा, ठीक है। आप, आप अगर गर्मी उस पर लगाइए, जो ठोस होती है वो जल्दी गर्म हो जाता है, पानी उतना जल्दी नहीं गर्म होगा, ठीक है। तो ये क्या होता है, यहाँ पर जब ये गर्म हो गया तो ये यहाँ पर लो प्रेशर क्रिएट हो गया, टेम्परेचर हाई हो गया, यहाँ पर लो प्रेशर। अब हम क्या बताए हैं, हमेशा हाई प्रेशर लो प्रेशर हवाएं चलती हैं, तो हवाएं क्या हो रही हैं, ये इधर चल रही है, ठीक है। कहाँ पे चल रही है, हम ये समुद्र से ये मुंबई की तरफ चल रही है, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे काफ़ी अच्छा फील होता होगा कि जब हम, क्या होता, हवाएं क्या होती हैं समुद्र से ये मतलब जो मुंबई का एरिया है वहाँ तक। इसीलिए क्या कहते हैं, जब हीरो वीरो होते हैं वो देखते नहीं, समुद्र के एकदम किनारे पर ही वो लेते हैं, अपना फ्लैट लेते हैं। क्यों लेते हैं? वो बहुत महंगा होता है, मतलब वो करोड़ों रुपए से ऊपर चला जाता है जो समुद्र के किनारे जो फ्लैट होता है, ठीक है। चाहे शाहरुख खान चाहे सलमान खान, सबका देखेंगे फ्लैट समुद्र के किनारे ही है, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो दिन में भी क्या होती हैं, आर्द्र और ठंडी हवाएं क्या होती है, आती रहती हैं दिन के समय। अब रात्रि के समय क्या होता है, रात्रि के समय आप देखे होंगे जो समुद्र होता है और जो स्थल होता है, कभी भी अगर आप पानी को गर्म करिए और लोहे को गर्म करिए, किसी मेटल को गर्म करिए, ठीक है, चाहे जो मेटल लीजिए, जब उसको दोनों को गर्म करेंगे इसके बाद ठंडा होने को रखेंगे, ठीक है। अगर ठंडा हो तो वो जो मेटल है या लोहा है वो जल्दी से आपका वो ठंडा हो जाएगा और जो पानी होगा वो लेट में ठंडा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो स्थल होता है रात्रि के समय में ये जल्दी ठंडा हो जाता है, ठीक है, और ये जो समुद्र का पानी है ये ठंडा होने में समय लगता है, ठीक है। तो यहाँ पर जब ये ठंडा होने में समय लगता है और ये जल्दी ठंडा हो जाता है तो इसका मतलब यहाँ टेम्परेचर हाई हुआ ना, अभी ये ठंडा हो रहा है लेकिन ये क्या हुआ, टेम्परेचर इसका हाई हुआ और ये टेम्परेचर क्या हो गया, इसका ज़्यादा हो गया।
जब टेम्परेचर हाई हुआ और टेम्परेचर क्या हुआ, वो यहाँ यहाँ वो सॉरी यहाँ पर क्या हुआ, टेम्परेचर हाई है और यहाँ पर टेम्परेचर एकदम कम है। तो जब टेम्परेचर यहाँ एकदम कम है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, उच्च वायु दाब क्रिएट हो जाएगा और यहाँ पर क्या हो जाएगा, निम्न वायु दाब क्रिएट होगा, क्योंकि यहाँ पर टेम्परेचर अधिक है। तो अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर जब हाई प्रेशर क्रिएट हो जाएगा, यहाँ पर लो प्रेशर क्रिएट हो जाएगा, तो हवाएं किधर से चलेंगी, यहाँ से चलेंगी। अब स्थल से समुद्र की तरफ हवाएं चल रही है। तो आप ये देखे होंगे कि आप अगर कभी भी ये सोचते होंगे अपने दिमाग में, जितना लगभग डेंसिटी या पॉपुलेशन है मुंबई का है, उतना ही लगभग दिल्ली का भी है, ठीक है, दोनों का बराबर है। अब दिल्ली में आप देखेंगे प्रदूषण इतना है, पॉल्यूशन के क्या बताएं, मतलब आप सोच भी नहीं सकते कि वहाँ पर सांस लेना भी मुश्किल है। और वही मतलब आप ये नहीं कह सकते कि मुंबई छोटा, मुंबई मतलब मुंबई बहुत बड़ा है, लेकिन वहाँ और वहाँ जनसंख्या भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो वहाँ पर वो क्यों नहीं होता, मतलब पॉल्यूशन क्यों नहीं होता, पॉपुलेशन भी बहुत ज़्यादा है और पॉल्यूशन भी क्यों नहीं होता, तो उसका रीज़न यही है, दिल्ली का हवाएं नहीं, मतलब यहाँ पर जो होता है कि रात्रि के समय जो हवाएं होती हैं ये अपना इधर समुद्र की तरफ चली जाती हैं, जो भी यहाँ पर पॉल्यूशन होता है वो सीधे खींच के खींच के लेके जाती है, ये समुद्र की तरफ ही लेके चली जाती है। लेकिन दिल्ली में ऐसा कोई सिस्टम ही नहीं है, जो हवाएं हैं वही दिल्ली में ही रह जाती है, ठीक है। तो वहाँ पर पॉल्यूशन होगा ही, मतलब वो जो आपका एयर पॉल्यूशन होगा वो तो होता ही रहता है। तो इसीलिए यहाँ पर देखेंगे जो रात्रि में स्थल से जो चीज़ें होती हैं, मतलब जो भी बेकार चीज़ें होती हैं, ये किधर चली जाती हैं, समुद्र की तरफ चली जाती हैं। हवा की मैं बात कर रहा हूँ, इससे लिए मौसम ये पूरी तरह से साफ भी हो जाता है, ठीक है। और रात्रि दिन के समय ये हवाएं जो होती हैं समुद्र वाला वो स्थल की तरफ चली जाती हैं, ठीक है। तो इसीलिए वहाँ पर अभी कभी आप न्यूज़ में नहीं सुने होंगे कि यहाँ पर बहुत एयर पॉल्यूशन है मुंबई में, बहुत रेयर केस में होगा, ठीक है। और वहाँ पर एयर पॉल्यूशन नहीं होता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। तो रात्रि के समय हवाएं अगर देखा जाए स्थल से समुद्र की तरफ चलती हैं, दिन के समय जो हवाएं होती हैं समुद्र से स्थल की तरफ चलती हैं। यही दोनों चीज़ें आपको याद करनी पड़ेगी। तो अभी मैंने कॉन्सेप्ट में यही इतना बताया कि अगर आपसे मैं पूछूं कि स्थल समीर या समुद्री समीर में क्या अंतर है, तो अगर हम मैं पूछूं कि दिन में क्या होता है स्थल समीर में, तो आप हमें यही सिर्फ एक बात चीज़ बताइए कि दिन में, दिन के समय में समुद्र से हवाएं ये स्थल की तरफ आएंगी, ठीक है। समुद्र से हवाएं स्थल की, मतलब वो जो एक्टर के सब घर हो रहे हैं वहाँ पर जाएंगी। और रात्रि के अगर समय पूछें तो एक्टर के घर से समुद्र की तरफ जाएंगी, ठीक है। ऐसे याद कर लीजिए, जैसे भी आपको याद करना हो वैसे याद कर लीजिए, ठीक है। तो इस यही कारण होता है कि वहाँ पर मुंबई मुंबई में पॉल्यूशन बहुत कम होता है, ठीक है, याद रखेंगे। अब देखिए वन क्या, अब नेक्स्ट चैप्टर आता है वन आपका।
सेल्वा वन व सेलवास वन क्या? अमेजन नदी बेसिन में पाए जाने वाले वनों को सेल्वा या सेलवास वन कहते हैं। ये देखिए अमेजन नदी बेसिन है, यहीं पर जो होता है सेल्वा वन पाया जाता है। ये बीओ 2019, अभी देखिए यहाँ पर पीसीएस से भर भर के क्वेश्चन यहाँ से आए हुए हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर सेल्वा या सेलवास वन कहते हैं। ये वन विषुवतीय क्षेत्र में स्थित होते हैं। कहाँ पर? विषुवतीय क्षेत्र में स्थित होते हैं। तापमान के या इसका हाई होता है। वर्षा क्या होता है? 200 सेंटीमीटर से अधिक होता है। वर्षा कितना होता है? 200 सेंटीमीटर से अधिक होता है। तापमान भी हाई होता है। अब देखिए क्वेश्चन ये पूछ लिया गया था, भूटान सरकार ने अपने देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कम से कम 60% भाग वन बनाए रखने का संवैधानिक प्रावधान किया है। भूटान का वन क्षेत्रफल कितना है? 71.4% है भूटान का वन क्षेत्रफल, ठीक है। हमारे यहाँ कितना है? 24 लगभग है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कितना है। सरकार ने भी ऐसा काम किया है, हमारे यहाँ भी कोई अमेंडमेंट लाना चाहिए, लेकिन कोई अमेंडमेंट नहीं आएगा, ठीक है। वो दूसरा अमेंडमेंट आ जाएगा, ठीक है, जो लाइफ से रिलेटेड है, ऐसा चाहे कोई भी गवर्नमेंट हो, ठीक है, कोई नहीं लाएगा कि एक कोई बिल पास करें कि इतना ही, मतलब एक संवैधानिक सुधार करें कि यहाँ पर इतना ही आपको वन लगाना है, ठीक है। लेकिन जब कोई पेड़ काटता है उसका ही कुछ नहीं, मतलब आ, कोई कड़े सज़ा नहीं है, ठीक है, तो इसका क्या होगा, ठीक है। तो याद रखिएगा पेड़ ही सब कुछ है, अगर पेड़ नहीं है तो कुछ नहीं है, ठीक है। अब देखिए सदाबहार वन क्या होता है? उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन इसको बोला जाता है या सदाबहार वन। विस्तार कहाँ से कहाँ तक होता है? भूमध्य रेखा के 10 उत्तर से लेकर 10 दक्षिण। तो ये आपका जो ये एकदम ग्रीन वाला एरिया दिख रहा होगा, ये यहाँ पर भूमध्य रेखीय है। अब आपको पता चल रहा होगा कि ये सदाबहार वन कहाँ पाए जाते होंगे। ये आपका ब्राज़ील का एरिया है, ठीक है, और ये आपका कांगो बेसिन है, ये आपका कौन सा है? ये इंडोनेशिया का क्षेत्र है। तो यहीं पर क्वेश्चन एक बार पूछ लिया गया था कि सदाबहार वनों का विस्तार कहाँ कहाँ पाया जाता है। तो अमेजन बेसिन में पाया जाता है, कांगो बेसिन में पाया जाता है, दक्षिण पूर्व एशिया, ये इसकी बात कर रहे हैं, दक्षिण पूर्व एशिया मतलब इसकी बात कर रहे हैं, तो ठीक है, मतलब जो पपुआ न्यू गिनी हुआ और ये आपका इंडोनेशिया वाला पार्ट, मलेशिया वाला पार्ट, इस वाले पार्ट की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये याद रखेंगे। तो दक्षिण पूर्व Asia, Congo basin, Amazon basin में क्या ये पाया जाता है? सदाबहार वन पाया जाता है, ठीक है। ये पीसीएस दो हज़ार उन्नीस सौ छियानवे में पूछा गया था कि सदाबहार वर्षा वन कहाँ पाया जाता है, तो कांगो बेसिन में पाया जाता है, ठीक है। तो कांगो बेसिन में ये पूछा गया था, कांगो बेसिन में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? सदाबहार वर्षा वन पाए जाते हैं। वर्षा वन है लिखा जाए, ठीक है, सदाबहार वर्षा वन कहाँ? कांगो बेसिन में। इसी को उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कहते हैं। अब देखिए पृथ्वी पर घने वन अधिकतर मिलते हैं, तो विषुवतीय रेखा के पास बीपीएससी उन्नीस सौ छियानवे में क्वेश्चन आया था, पृथ्वी पर घने वन अधिकतर कहाँ मिलते हैं? विषुवतीय रेखा के पास मिलते हैं। अब देखिए टैगा वन सबसे उत्तर में, मान लीजिए पृथ्वी है, ठीक है, ये जो सब सबसे उत्तर वाला भाग होता है, सबसे उत्तर वाला, ठीक है, काई को अगर छोड़ देते हैं, एकदम उत्तर में काई तो पाया जाता है, काई वाला छोड़ के, ठीक है, ये देखिए ये वाला एरिया, यहाँ पर एरिया, यहाँ पर टैगा है, ठीक है, टैगा वन पाए जाते हैं। शीतोष्ण कोरधारी वन ही टैगा वन बायोम कहलाता है। यह बायोम शीतोष्ण बायोमों का सबसे उत्तरी बायोम है, ठीक है। मतलब ये शीतोष्ण, मतलब शीतोष्ण में भी कई वन पाए जाते हैं ना, ये मत सोचिएगा शीतोष्ण में सिर्फ टैगा ही पाया जाता है, उसमें भी शंकु, टैगा, कई प्रकार के वन पाए जाते हैं। तो सबसे उत्तरी बायोम यही है टैगा वन, जिसे टैगा बायोम भी कहते हैं, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। अब देखते हैं यहाँ पर 2020 के आंकड़ों के अनुसार अगर वन क्षेत्र देख लिया जाए, जापान में अड़सठ दशमलव चार परसेंट, मतलब जैसे भूटान में आपका सत्तर परसेंट है तो ये से जापान में भी अड़सठ परसेंट है। इंडोनेशिया में उनचास दशमलव एक परसेंट वन है, हमारे भारत में चौबीस दशमलव तीन परसेंट और चाइना में तेईस दशमलव तीन परसेंट, मतलब चाइना से हम आगे हैं। चलते हैं अब यहाँ पर देखते हैं I S दो हज़ार ग्यारह का क्वेश्चन आया था ये, यदि उष्णकटिबंधीय वर्षा वन काट दिया जाए तो यह उष्णकटिबंधीय पर्णपाती की तुलना में शीघ्र पुनर्योजित नहीं हो जाता है। मतलब इनका कहने का मतलब है अगर उष्णकटिबंधीय वन को अगर हम काट दें तो जैसे आपके यहाँ जो वन है, अभी उत्तर प्रदेश बिहार में जो आप वन देख रहे होंगे, ये कौन सा होता है, पर्णपाती वन होता है। हम सब काट देते हैं, फिर एक साल दो साल बाद फिर वही वन तैयार हो, मतलब पेड़ तैयार हो जाता है अगर बैठा देते हैं। लेकिन कहाँ लोग बैठाते हैं, सब काटते ही हैं, ठीक है, फिर वो तैयार हो जाता है। तो लेकिन वहाँ पर जो वन होते हैं वहाँ पर इतना जल्दी नहीं तैयार हो पाते हैं। क्यों? तो यही पूछा बताया गया था कि इसका प्रमुख कारण वर्षा वन में मृदा पोषक तत्वों का अभाव होता है, ठीक है। तो वर्षा वन में क्या होता है, मृदा पोषक तत्वों का अभाव होता है। अगर काट देंगे फिर वो जल्दी नहीं, तो वर्षा वर्षा ज़्यादा होती रहती हो जाते हैं, नहीं तो वो जल्दी नहीं मतलब पुनर्योजित हो पाती। ये I S दो हज़ार ग्यारह का क्वेश्चन पूछा गया था। यही क्वेश्चन पूछा गया था कि अगर हम वर्षा वन को काट देते हैं, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन को, तो पुनर्योजित नहीं, पुनर्योजित मतलब दोबारा डेवलप नहीं हो पाते हैं। क्यों? तो यही बताएंगे आप कि वहाँ पर मृदा में पोषक तत्वों का अभाव होता है, बस, ठीक है। अब देखिए I S दो हज़ार उन्नीस सौ निन्यानवे क्वेश्चन आया था कि देवदार कहाँ पे से रिलेटेड वृक्ष है, कनाडा का। डगलस फर मैक्सिको से रिलेटेड है, महोगनी होंडुरास से रिलेटेड है, सागौन म्यांमार से रिलेटेड है। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन टफ हो जाते हैं, ठीक है, आपको बताना पड़ेगा। तो देवदार कनाडा का, ठीक है, ये बर्फ़ वाला थोड़ा सा है, ठीक है, तो ऐसे ही लगा दीजिए डगलस, महोगनी, सागौन। आर ओ आर दो हज़ार तेरह में क्वेश्चन आया था, मानसूनी वन कौन कौन से होते हैं, सागौन और साखू, जो मानसूनी वन। सागौन का एरिया सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में देखिए बहुत ज़्यादा पाया जाता है सागौन वन, ठीक है, इसकी लकड़ी बहुत कीमती होती है, ठीक है। विषुवत रेखीय वन, महोगनी और रोजवुड, ठीक है, विषुवत रेखीय वन।
रोजवुड मतलब यही जो शीशम होता है ना, इसी को वहाँ पे रोजवुड कहते हैं। जो आप शीशम देखते होंगे, शीशम क्या होता है, शीशम बहुत महंगा होता है, इसकी लकड़ी बहुत टिकाऊ होती है शीशम, ठीक है। तो याद रखिए वो विषुवत रेखीय वन होता है, ठीक है, महोगनी और रोजवुड, रोजवुड को शीशम भी कहते हैं, ठीक है, हिंदी में। अब देखिए भूमध्य सागरीय वन कौन होता है, जैतून, ठीक है, जैतून आ, आलू बुखारा। तो जैतून से आप समझ जाइएगा, क्योंकि जैतून अगर कहीं भी आ जाए तो भूमध्य सागरीय मतलब इटली वाला जो एरिया है वो भूमध्य सागर, सुएज नहर से जब आप जाएंगे, ठीक है, तो वो वाला एरिया, तो वहाँ पर ये जैतून, कोड़धारी वन, चीड़ और फर फर, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। देखिए सिंपल ही आया था, यहाँ जैतून से पकड़ लेते आप, यहाँ से सागौन से पकड़ लेते मानसूनी वन, कोड़धारी वन, चीड़ फर से पकड़ लेते। मान लीजिए ये नहीं भी याद है विषुवत रेखीय वन, महोगनी, रोजवुड, तब भी आपका तीन तो आ ही जाता, सिंपल ही आया था। विश्व का कौन सा देश मुलायम लकड़ी और लुगदी का सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक है? कनाडा है, ठीक है। ये 2020 का डाटा है, ठीक है, लेकिन अभी भी यही है, ठीक है। जो लकड़ी होता है और लुगदी होता है उसका सबसे बड़ा निर्यातक कनाडा है। ये बीपीएससी 2001 में क्वेश्चन आया हुआ है। देखिए बीपीएससी वाले ध्यान दें, ठीक है, वैकेंसी बहुत ज़्यादा आई है आप सबके लिए, तो आप सब एकदम ध्यान से पढ़िए, एक एक चीज़ें मैं क्लियर आपको करवा दूंगा, ठीक है। आप सिर्फ क्या करेंगे, जो भी पढ़ाया जा रहा है उसको रिवीजन करते रहिए, ठीक है, नहीं तो उसका कोई मतलब नहीं रह जाएगा। आप चाहे Pdf से रिवीजन करिए, चाहे वीडियो को टू की स्पीड में देखा करिए, मतलब एक जैसे खाली है, जैसे जिस दिन वीडियो नहीं आ पाया या आप पढ़ने पढ़ने बैठे हैं तो आपको कुछ नहीं, एक बार Pdf देख लीजिए, नहीं तो आप वीडियो, आप सबका कंपाइल भी मैं दे दूंगा, अभी ये कंप्लीट हो रहा है, इसका कंपाइल भी मैं दे दूंगा, ठीक है। काष्ठ, ईंधन काष्ठ में सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा है? तो भारत है, चीन है, फिर ब्राज़ील है। आईएएस उन्नीस सौ सत्तानवे में यही क्वेश्चन आया था कि ईंधन की जो लकड़ी होती है, काष्ठ मतलब लकड़ी की सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा है? तो भारत है, फिर चीन है, फिर ब्राज़ील है, ठीक है। डेलबाजिया एक बड़ा समूह है शीशम का, ठीक है, तो डेल बार्जिया किसका समूह है? शीशम का। ये क्वेश्चन कहीं आया था, ठीक है, इसीलिए मैं लिखा हूँ। ये आर ओ आर ओ में या किसी में आया था डेल बार्जिया। तो डेल बार्जिया एक बड़ा समूह है शीशम का, आर ओ में नहीं आया था, किसी और पेपर में आया था। तो किसका समूह है? शीशम का। अब देखिए वनस्पति के प्रकार और क्षेत्र। अब देखिए अगर कुछ लोग कहते हैं मतलब ये सब चैप्टर थोड़ा लोग कम पसंद करते हैं पढ़ना, ठीक है, लेकिन ये सब चैप्टर से क्या होता है, देखिए यूपीपीसीएस 2019 में यही क्वेश्चन, 2019 में यही दोनों क्वेश्चन आ गया था, ठीक है। अगर जो इस चैप्टर को पढ़ के गया होगा वो देखिए तुरंत कर लेगा, अच्छे से कर लेगा, दो क्वेश्चन उसका एकदम सही हो जाएगा। माकची वनस्पति भूमध्य सागर के तटीय क्षेत्र में पाया जाता है। फिम्बस दक्षिण अफ्रीका में पाया जाता है। चैप्रोल कैलिफोर्निया में पाया जाता है। मेंट्रोल चिली में पाया जाता है, ठीक है।
मेट्रोल चिली में पाया जाता है। मार्क्सिप और फिम्बस, चेप्रोल, मेट्रोल, ये याद रखिएगा कौन कहाँ पाया जाता है। आपके पेपर में जैसे पीसीएस का पुराना पेपर है, उठा के सिर्फ यही दे देगा चैपरोल कहाँ की वनस्पतियाँ है, तो कैलिफोर्निया वहाँ ऑप्शन दिया रहेगा, उसको लगाना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो चैपरोल कहाँ का है? कैलिफोर्निया का। मेट्रेल चिली का है, पिम्बस दक्षिण अफ्रीका का है, मक्ची भूमध्य सागरीय क्षेत्र का है। अधिजीवी वनस्पतियाँ कौन सी हैं? तो भूमध्य रेखीय वनस्पति अधिजीवी वनस्पतियाँ कहलाती है। बबूल सहारा, ठीक है, तो बबूल, बबूल की जो बबूल है वो सहारा, ठीक है, तो मतलब आप ही देखे होंगे, चाहे सहारा देख लीजिए, अगर यहाँ थार होता थार भी लगा देते सही हो जाता। जो थार का मरुस्थल है, सहारा मरुस्थल, वहाँ पर कांटेदार वृक्ष भी पाए जाते हैं, चाहे कैक्टस हुआ चाहे बबूल हुआ, ये सब तो ये तो आप सिंपल ही है। बैबो बयोबाब, बयोबाब कहाँ? सवाना में, तो टफ है ये थोड़ा सा। बयोबाब कहाँ पाया जाता है? सवाना के क्षेत्र में, ठीक है, जो अफ्रीका का मिडिल एरिया है वहाँ सवाना एरिया, वहाँ पर पाया जाता है बयोबाब। देवदार भूमध्य सागरीय वृक्ष है, ठीक है, देवदार भूमध्य सागरीय वृक्ष है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, जितना ही आपको पढ़ाया हूँ इतना अगर आप पढ़ लेते हैं, इससे ज़्यादा जितने भी आपका टॉपिक है इससे ज़्यादा पेपर में नहीं। यहाँ से देखिएगा पेपर में एक दो क्वेश्चन ज़रूर मिल जाएगा सिर्फ इसी Pdf से, ठीक है। पेपर दे के आइएगा, चाहे बीपीएससी दे के आइएगा, चाहे उत्तर प्रदेश पीसीएस, चाहे आर ओ आर ओ दे के आइएगा, ठीक है। तो चलते हैं, बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको पसंद आएगा प्लीज़ Pdf को शेयर कर दीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि और बच्चों के पास ये पहुँचे, ठीक है। और हमारा ये इसी महीने में मैं world geography और मॉडर्न हिस्ट्री कंप्लीट करने वाला हूँ, विद कंपाइल Pdf आपको दे दूंगा, वहाँ पर आप एक, एक दो घंटे में सब Pdf रिवाइज कर सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।